आज अपने हाथों को उठाओ और परमेश्वर का आत्मा आपको छुए और बड़ी बर्कत दे अपने हाथों को उठाएंगे आज प्राथना में जाएंगे अपने हाथों को उठाओ परमेश्वर का आत्मा आपको छुए पुवितरात्मा जी मैं पुवितरात्मा जी मैं पुवितरात्मा जी मैं पुवितरात्मा जी इसी समय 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 पुवितरात्मा जी इ आमीन बोलने वाले रसीव कर रहे हैं इश मसी के नाम में पिता तेरा धन्यबाद करता हूं और तुने चुआ और आशिशित किया इन लोगों को इश मसी के नाम में आज का बचान इनकी जिंदगियों में 100 गुना फले कराएं सो गुना फर लेकर आए प्रभू तीस गुना नहीं, साट गुना नहीं जो मुझे देख रहे हैं लाइव में इस समय प्रभू मेरी आखों के उपर से और मेरे चहरे के उपर से वो किरने इनके उपर उत्रें और डांस वरो आज इशो मसी नासरी के नाम में और आज से इसी समय प्रभू में इनकी जिंदगियां बडल जाएं इशो मसी के नाम में ये जैसे हैं वैसे ना रहें पर मिश्वर आज से ये फिर्मस हो जाएं इशो मसी के नाम में प्रभू में विश्वास करता हूँ तेरा कलाम में बार बार कोई प्रावलम्स हा रही है बार बार कोई भी अगर प्रावलम्स हा रही है तो परमिश्वर का आत्मा आज आपकी जिंदगियों में आशीज देना चाहता है कि आप तैयार हैं परमिश्वर की आशीज लेने के लिए पुवित्रा आत्मा आपकी जिंदगियों म तरजे में प्रॉब्लम्स में बार बार आपका नुक्सान हो रहा है बार बार आपका नुक्सान हो रहा है इसका मतलब क्या है कि आप बंदन में कई लोगों को यही नहीं पता लगता कि मेरे उपर कोई बंदन पड़ा है मतलब उनको सेलरिया मिलती है और वो नुक्सान में च सावधान करना चाती है क्योंकि परमेश्वर आपसे प्यार करता है क्योंकि परमेश्वर आपका ख्याल रखना चाता है वो आपको सावधानिया देना चाता है कि मेरे लोग सुरक्षित रहें परमेश्वर अपने लोगों को वचन के द्वारा सुरक्षित रखता है इसलिए बैबल में लिखा कि वो अपने वचन को भेज कर मुनुश्य को गड़े में से बार निकालता है इसका मतलब आप किसी प्रॉब्लम्स में फसेवे हैं मेरा परमेश्वर कैसे निराश हो सकता है मेरा परमेश्वर कैसे मतलब की टेंशन में रह सकता है मेरा परमेश्वर आपको आप बहुत लोगों को नहीं पता कि हमें कैसे बंदन में हम फसे हुइं आपने की जुरते हैं वाइवल बोलती हैं हमें जाचना है अगर आपका बार-बार नुक्सान उरहाएं इसका मतलब आप किसी बंदन में है, अगर बार बार एक्सिडेंट हो रहा है, इसका मतलब आप किसी बंदन में है, अगर बार बार कोई आपको फलोप हो रहे हैं, आप जो काम कर रहे हैं, बार बार फलोप होते जा रहे हैं, रुकावटे आती जा रही हैं, इसका मतलब यह है कि आप किसी ने किसी बंधन में पड़े हुए है लेकिन परमेश्वर का आत्मा आज आपको बताना चाहता है कि आप बंधन से बाहर आने का क्या तरीक है अगर आप दो काम अपनी लाइफ में करते हैं तो करें कि आप बंधन से बाहर आ सकते हैं बंधन तूटते हैं मैं आपको बता रहा हूँ कि बंधन तुड़वाने पड़ते हैं बंधन तूटते हैं लेकिन उनको तुड़वाना पड़ता है वो सारे लोग सोचते हैं शहाद हमारे सिर पे हाथ रखने से बंधन तूट जाएगा वाई साहब ऐसे नहीं तूटेगा कर आप बार बार परिशान हो रहे हैं बार बार समस्याओं में जा रहे हैं करजे पर करजे आपके उपर आ रहा है कोई नुक्सान हो रहा है बार बार तो परमिश्वर का आत्मा करा है आपको फिलिंग हो रही है बार बार कि मुझे मेरे जीवन में मेरे कामों में रुकावट हो रही है बार बार इसका मतलब कि आज आपको बंधन तुड़वाने की जुर्त है परमिश्वर के आत्मा ने मुझे कहा कि आज पवितरात्मा ने मुझे मेसेज दिया कि बहुत सरे लोग जो आज ओनलाइन करें कि अंत तक देखेंगे वीडियों क को परमिश्वर का आत्मा करा है आज मेरी प्रेयर से आपके उपर से बंधन ठूटने वाला इश्वसी के नाम ने मैं फिर से करा हम विश्वात से के पवितरात्मा मुझे बोल रहा है अभी यहां बैठ कर बोल रहा है पवितरात्मा ने मुझे का करा आज जितने ओन लाइन देख रहे हैं मैं उपर से बंधन तोड़ने के लिए तयार हूं क्या इन्हें पूछ क्या यह बंधन तुड़वाना चाहते हैं इसका मतलब परमेश्वर अगर यह कह रहा है कि बंधन तुड़वाना चाहते हैं इसका मतलब आपके अंदर दम होना चाहिए कि बंधन तोड़ तो आप अपनी जैसे अपने घर में आप एक बाइट लाइट जलाते हैं लेकिन आप अपने घर में कौन सी लाइट जलाएं पीली लाइट भी जलाएं मैं आपको कहा रहा हूं कि आपके घर पे क्या होगा के शाइनिंग आ जाएगी हालेलुया समझने वाला समझदार है पील जलाएं उससे क्या होगा परमेश्वर का आत्मा आपके चहरे पर शाइनिंग देने लगेगा पवितर आत्मा आज आपकी जिंद्गियों में अद्बूत काम करना चाहता है चुटकारे देना चाहता है और वह बंदनों को तोड़ना चाहता है क्या तैयार है बंदन को मतलब कि आप इनसान की लाइट को अपने पर ले रहे हो ब्लैसिंग को करते कि आपको लेना है बैबल कर रहिए है के आज अपने हातों के उठाओ और आज उस चुटकारे को ले लो आज अपने हातों को ब्लैसिंग कि मेरे उपर ये शाइनिंग उतर रहे, ही यिशुमसी न察री के नाम में आपके उपर ये शाइनिंग उतरएगी, और जुसी समयबैकर बहल बोलती है किरहा है कि जो लोग पवित्र आत्मा के अनुग्रह में परमेश्वर के लोग गो जो इस समय live देख रहे हैं आज पोईतरात्मा उनसे बाते कर रहा है और वो कह रहा है कहता कि आज मैं तुम्हें छुटकारे देने के लिए जा रहा हूं आज मैं तुम्हेरे बंधन तोडने के लिए जा रहा हूं आज सारे शराव years के ले जा रहा हूं आज का कराम आपकी जिंद्गियों को आज आजाद कर देगा जो कोई बंधन में जादू टोने के बंधन में जो काले जादू में पवितरात्मा ने मुझे मैसेज दिये कि मैं आज इनके ओपर से बंधन जेश्व के नाम में तोड़ दूँगा इसमसी के काम में लेकिन याद रखना के दो परकार से मैंने आप बिताया करा कि अगर बंधन नहीं टूटरा बार बार आपकी प्रेयर से तो दो बाते याद रखने आपने अगर आप हालेलुया के नारे लगाते हैं मैं कराऊं बंधन टूटने वाले इसमसी के नाम में दूसरा काम क कितनी बार मुह दिखाते हैं परमिश्वर को कता है अगर आगर आप दिन में तीन बार मुह दिखाते हैं परमिश्वर को तो 100% बंदन तूटेगा बहुत लोगों को नहीं पता अपनी डाइरी में नोट कर रहो कि जो लोग दिन में दो बार मुह दिखाते हैं उनके बंदन नहीं तूटने वाले मैं फिर से कर रहा हूँ कि एक बार दिखा रहे हूँ आपके बंदन तूटते हैं आप दो बार दिखाते हो ठीक है तूटते हैं लेकिन तीन बार करा कि जो तीन बार मुझ दिखा रहा है परमेश्वर को तो बैबल बोलती है इस बात के लिए कि मैं उन लोगों के लिए भविश्यमाणी कर रहा हूँ जो मुझे ओनलाइन देख रहे हैं वो कर रहा है साथ दिन के अंदर उनके बंदन टूटते वे नजर आएंगे इसमसी के नामने बैबल बताती है बंदन के बारे में हम कैसे जानते हैं बंदन क्या होता है देखो करा कि अबराम के उपर क्या था बंदन था अबराम के उपर बंदन था और उसी समय परमेश्वर का आत्मा बताता है करा कि वो उसकी जमीन का कोई भी लालच कर लेता था जो कुवा खोता था उसकी जमीन पर कोई नो कोई लालच करके बैठ जाता था आज परमेश्वर का आत्मा अपने लोगों को समझाना चाहता है करा कि आज आज आपके उपर भी कोई बंदन है करा कि परमेश्वर का आत्मा आज आपके उपर से बंदन तोड़ने के लिए जा रहा है लेकिन पुईतरा आत्मा अपने लोगों को बताना चाहता है करा इसाग के उपर बंदन बहुत सारे लोग रोते रहते पीटते रहते और ये बोलते रहते के परमेश्वर कि मैं कहा जाओं मैं कैसे करूं मेरी जिंदगी में कोई सुख नहीं है कोई आश्वाराम नहीं है क्या करूं मैं लेकिन परमेश्वर का आत्मा करा है करा है इन जोए देने वाला परमेश्वर है आनन देने वाला परमेश्वर है लेकिन आ अगर आज तक भी आपने कोई पाप नी किया, कोई गलती नी किया, तो आपको निराश होने की जूरत नहीं है, आपको ये सोचने की जूरत है, कि नेरे पीछे बंदन कहां से पड़े वे हैं, इसका मतलब आपके दादे पर दादों से बंदन आ रहे हैं, अबरहम ने कोई पा पर भी रिवका के उपर भी बंदन जो सारा के पास बच्चा नी था इसका मतलब उसके उपास भी ये बच्चा नी था कई बार बहुत सारे बंदन जो है पुर्खों के उपर से चले आते हैं कई बार हमरे पाप के कारण चले आते हैं लेकिन अगर आज भी कर जाए इसका करने की जूरत है कि यह बंधन मैं कैसे तुड़ाओं वैबल बोलती है करा के बंधन तूटता नहीं है तोड़ा जाता है आज आमीन बोलकर तोड़ दो इश्वमसी नासरी के नाम में आज मैं कराओं कि बंधन तूटेगा और आज साथ दिन के अंदर मुझे गमाईयां उस्टातमा अब आज लगाती है आपको लगता है के रात को डर लगता है अगर सांप बार-बार आपके जीवन में आ रहा है आपको रात को ड़रा रहा है बैट ड्रिम्स हारे है आप दो घंटे सो नहीं पाते हैं आज से वह बंधन ठूटने वाले है चर्च इश्मसी के न केरिला से कर जहां से भी कर यूपी से बंधन कोई भी देख रहा है पबंधन पढ़ा हुए पोईतर आत्माने मुझे का आज तू हात करना और आज मेरा आत्मा पीछे से बंधन तोड़ने वाला इश्मसी के नाम है लेकिन विश्वास है आपको विश्वास करना है मैंने फिर कर लें मैं कराओं कि अगर अपने फ्यूचर में भी आगर आप ये बात किसी को बता दोगे अगर आज आज आपके परिवार पर आपका बच्चा अगर स्टडी कर रहा है फोरन में अगर बंदन पढ़ा है आठी क्लास में दस्वी क्लास में बारवी में या पी-यार लेना है बंदन पढ़ा है लेकिन नहीं हो तूट रहा है लेकिन नहीं हो पर जोब लेनी है लेकिन आ बार-बार गौन आज वहार पर अब राम के उपर जपार करतें हैं तीन परuz करें लिख लो कुमपलिष यह 3 टाइंब करना कमपल्स्री है करा अगर आपको बंदन तुड़वाना है तो बैवल बोलती जकरिया के चोदा के साथ को हम पड़ते हैं तो उसमें देखो क्या लिखा स्तारा को चोदा के स्तारा को क्या लिखा जब जकरिया में पड़ते हैं तो परमिश्व का आत्मा वहाँ पर किलियर बोलता है हमें करा के लिखा है वहाँ पर करा बंदन तोड़वाने के लिए आपको आना पड़ेगा बाई साब मुझे नहीं आना पड़ेगा आपके बंदन तोड़न पढ़ो और देखो इसमें क्या लिखा हाँ पढ़े चोज़क अस्तारा और प्रित्वी के कुलों में से जो लोग एरुस्लेम में राजा अर्थार सैनाव के यहुआ को जन्वत करने के लिए ना जाएंगे उनके यहां वर्षा ना होगी यहां पर किलियर लिखा करें के जो प्रित्वी के कुलों में से चाहे वो किसी जाती में हो चाहे वो किसी जात में हो चाहे वो किसी देश में हो चाहे किसी गाव का हो चाहे आप कैसे भी हो गरीब है अमीर है चाहे वो कैसा भी है तो बाइबल कह रही है करें यहां पर किलियर कि अंदर करा धंडवत करने के लिए आये तो करा कुछ उन लोगों के उपर आज बारी सोने वाली है चर्चीश मसी 30 करें नाम में pronouns आपको यही बताना चाहता हूं करा कि अगर आप लोग करा कि यरुशलेम नहीं जा पारे तो करा कि जब आ ओनलाइन चर्च अटेंड कर रहे हैं इसका मतलब आप बंदन तुड़वा रहे हैं आपके उपर बारिश होने वाली ये शुमसी के नाम में यहां पर आदेश था कि राजा महराजा लोग भी करा कि उनको यरुशलेम जाना पड़ता था इसका मतलब कि फिर वोई आदेश मुसा को दिया कता के साथवे दिन इनको चर्च आना पड़ेगा अगर इन बंदन तुड़वाना है करा इनको आना पड़ेगा अपने घर में आसीज की बारिश करवा विश्वास करना है मैं आपको बता रहा हूं पवितरात्मा मेरी सुनता है मैं विश्वास करता हूं और वो मेरी सुनता है मैं बोलता हूं वो करता है क्यों क्योंकि वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है क्यों क्योंकि मैं उसका बेस्ट बच्चा हूं मैं आपको बता रहा हूं क्य बीस साल बनाईए परमिश्वर ने और आप क्या करते हैं बंदन टूटेंगे कैसे वाifice figur जब आप एक सो बीस बार ये शो मसी का किरा हालेलुया कानारा नहीं लगाते जब आप जाप नहीं करते हालेलुया हालेलुया अगर आप एक सो बीस आप दिन में एक सो बीश साल बना दिया लेकिन बज़ं सहीता में बोलता है, करा कि भले उनकी 120 साल उमरो यृ लेकिन अब तो 72 ही साल उनके रह गई है कारण क्या क्याता से खालिल्य nuevas नियन कदे हो दिते ग्यार को मूर नहीं दिखाते है कि अगर यह काम करने लगें जो मैंने जो अभी मुनष्य से बोलाया मैं कि आरे कि और आप लोग्सू समचार सुनाएं गवाईया सुनाएं अपने मूँ से के आप आप नाकरें परमेश्वर का आत्मा कर आए कि आरे की चारा के नारे लगाएं एक सो बीस बार दिन के अंदर तो परमेश्वर आपके उपर से बंधन तोडने वाला है हालेलुया। लोन लेने के लिए लेकिन परमेश्वर का आत्मा करा चक्कर काटता रहा भाई साथ चक्कर काटी जा लेकिन परमेश्वर का आत्मा करा चक्कर करा सिरफ ये शुमसी बंद करने वाला दराती शुमसी के नाम में अगर आप कोट कचारी के चक्कर काट रहे हो आज मेरी प्रेयर आपके चक्कर बंद करवाएगी यह परमेश्वर है जब हम निर्गमन देखते हैं 34 के तेई और चोवी में देखते हैं तो वहाँ पर क्या लिखा बंदन तुड़वाने के लिए इसाक ने क्या किया यहां बाइबल बताती है के दिन में तीन बार कता हमें क्या करना है यहां बाइबल में पढ़ेंगे देखो क्या लिखा किलियर हाँ पढ़ें वर्ष में तीन बार तेरे सब पुरुष इसराइल के परमेशर प्रभू यहुआ को अपना मुँ दिखाएं क्योंकि मैं ने जातियों को तेरे आगे से लिखा कर कराई मैंने बताया कराई कि उसके तैईस में लिखा कराई कि सब यरुशलेम के लोगों को बताया ग्या किर दिन में तीन बार कितनी बार तीन बार मुझ दिखाना है फिर से पढ़ इसको तीन बार तीन बार तेरे सब पुरुष इस्राइल के परमेशर प्रभु यहवा को अपना मुह दिखाएं मुह दिखाएं इसका मतलब भाई साब आपको तीन बार मुह दिखाना पड़ेगा बाइबल में लिखा है ये पादरी नहीं बोल रहा गाइबल में लिखा है तीन बार मूँ दिखाना पड़ेगा और मैं किरा हूँ जो मूँ दिखा रहा है उसके बंधन तूड़ने वाले आज रादी शुबसे के नाम में लेकिन हम लोग मूँ दिखाते हैं परमिश्वर को सुबा उठते हैं अपनी पत्नी को मूँ दिखाते हैं अरे उसको मूँ दिखाने का कोई फाइदा नहीं है उठो और कराए पहले परमिश्वर को मूँ दिखाओ मैं आज तक जब से मैं प्रभू में आया आज मुझे 2008 से मैं प्रभू में आया लेकिन मैंने पहले किसी को मूँ नहीं दिखाता मैं मैं पहले परमिश्वर को मूँ दिखाता हूँ बैट पे मैं नीचे नहीं तरता पहले मैं प्रभू को मूँ दिखाता हूँ का दिखाओगे मूँ बाइबल के अंदर उठते ही मैं बाइबल खोलता हूँ कुछ लोग उठते ही प्रेर करने लग जाते हैं मूँ भी निधोते हैं सडायन दाती है भाई साब मूँ में से पहले कुरला करो फिर जाओ परमेश्वर ऐसे नहीं पसंद करता परमेश्वर कभी सब्सक्राइब है कोई परमेश्वर के पास जाना है तो ढंक शे जा ओ इमानदारी के साथ जा अपना स्टेंडर बनाओं मैं करें के पहले मूँ धो और बुरुष करो कर जा कर कहता है बाइबल को खोलो करा मूँ दिखाओ आप परमेश्वर को मूँ दिखा रहे हैं अगर कोई दुलन बिना मूँ धोय और बिना बुरुष करे आगर दुले के सामने बैठ जाए क्या लेके जाएगा भाई साब लेके नहीं जाएगा बिल्कुल भी अशों के लेके जाता जो मूँ दिखाई देते हैं उसको याद रखना के बाइबल में जो कुछ लिखा है ना उसको अमल करना पड़ेगा जब आप अमल करते हैं मैं कहा रहा हूं कि आ यहां पर एक बेन बात लिखिए कुछ लोग परमेश्वर को सिरफ मूँ दिखाते हैं लेकिन उनकी जमीन प आपको आजाद करेगा जब आप बचल को सुनोगे आगे पड़ इसके 24 में क्या लिखा है क्योंकि मैं अन्य जातियों कर तेरे आगे से निकाल करने तेरी सीमाव को बढ़ाऊंगा और जब तू अपने परमेश्वर यहुवा को अपना मूँ दिखाने के लिए वर्ष में तेरी भूमी का लालेट ना करेगा किलियर लिखा करा कि जब तू मू दिखाने तीन बार आएगा तो करे कोई भी शयतान का पच्चा तेरी भूमी का लालेच नहीं करेगा फोरन में भिताये आपने प्यार ली बड़ी महनत किया फैट्रियां लगाई सब कुछ किया किसले अरे कैशे मार लिया तेरा पैसा अरे निकसान हो गया आग लग गया कुछ हो vagina पर मेश्वर विझा ज्ट नहीं ए अगर तू मुझे करें आप देक्शहा। I love three मुँँखांगे कर नाइओ आप fifa पो दीक्राओने महारे मुझ आप देखते हैं आप आप दौशी बोल रहे हिए मैं देखता हूं कई बार कि मुसल्मान लोग कितनी बार प्रातन करते हैं पर अपने खुदा को फे ना करते हैं पांच बार दिखाते हैं हorta नियुक्त यहां पर अल्या कितनी बार करता है आए कैया साठ बार आपके अंदर दढम होना चुछी तो यह ने वादा किया हुआ है नहीडर क्रेंगा अगर तो मुझे तीन करा कि नए आज से तीन बार करें परमेश्वर को मुझ दिखाया करूंगा प्रेर के अंदर वच्छन के अंदर बाइबल के अंदर अगर आप ऐसा फैसला ले रहे हैं मैं कराओं कि बंदन तूटने वाले हैं चर्च आज आपके चक्र खतम होने वाली हैं आज आपकी समस्या आपके वाले हैं आज जिसका चीज पर हाफात लगाओंगे मैं ऐसे लोगों के लिए भुष्यवरी कर रहा हूं साथ दिने के अंदर आपकी गमाई आने वाली है इशो मसी के नाम में तकि आपके अंदर ये टेलेंट होना चाहिए आपके अंदर ये हुनर होना चाहिए कहो आज परमेशवर से कि हाँ परमेशवर कि ने आज से तुझे तीन बार मुझ दिखाऊंगा मैं एक बार प्लेन में सफर कर रहा था मैंने दिखा भाई साथ एक मुसलमान ने वहाँ भी мचाली नीचे मैंने भाई ये क्या कर रहा कहता टाइम हो गया भाई साथ अपना मैंने का देखो हम कहीँ बार ऐसे लोगों से सीखते हैं यार ये क्या कर रहा है, मतलब हम दूसरों को देख कर सीखते हैं कई बार, आपको इन बातों को समझना है करा, इसाक को 20 साल, कता उसकी पतनी को 20 साल तक जब बच्चा नहीं हुआ, तो उसके उत्पत्ति के 25 के 21 में देखो क्या लिखा, कि उसने दिन में 3 बार प्राथना करना शुरू किया इसाक ने, जब उसने दिन में 3 बार प्राथना करना शुरू किया, परमेश्वर ने 20 साल का बंदन तोड़ दिया, अगर आप 20 साल का बंदन नहीं तूटा, अगर 40 साल का बंदन नहीं तूटा, बांज है, प्रॉबलम है, कैंसर है, शूगर है, टाइफाइड थाइरड है और एक कैसे नहीं जाती बिमारी मैं आपको तीन बार मूँ दिखाओ परमेश्वर को परमेश्वर को तीन बार मूँ दिखाओ मेरा पवित्र आत्मा आज आपके उपर से बंदन तोड़ने वाला इश्वसी के नाम में ने आपको बता रहा हूं कि मुझे पवित् जाओंगो उनके घर में गुझ जाओंगो उनकी हडियों में गुझ जाओंगो उनकी नसों में और उनके बिजनस में साथ दिन के अंदर बदल दूगा उनकी स्टोरियों को इश्वसी के नाम में आपको बदलानी है अपनी स्टोरियां मेरा परमेश्वर है वो जिन्दा है आपको विश्वास करने है निराशा से बार आओ इस मसी के नाम में पुश्ट रातमा करा यहां कौन था यहां निराश हो चुकी थी इसकी औरत पढ़ें वहां पढ़े जरा इसलिए उसने उसके निमित यहुआ से विर्थी की और यहुआ ने उसकी विर्थी सुनी देखो यहां पर क्या लिखा यहां किलियर लिखा यहुआ से उसने निमित टाइम पर इसका मतलब कि उसने अपना टाइम टेबल फिक्स किया और इसाग ने और परमेश्वर ने उसको करेके फल दिया उसकी पतनी को बच्चा दिया मतलब गर्म में आशीज दिया लेकिन आप एक बात देखे कि बंदा क्या कर रहा है इसका मतलब कि ये जोश दिखा रहा है अपना कि नई परमेश्वर मैं अपने टाइम टेबल पर करा कार्या करूँगा परमेश्वर मैं पीछे नई हटूँगा अगर आपने अपना कोई टाइम टेबल बना लिया है कि नई परमेश्वर में तीन बार मूद दिखाया करूँगा दिन में तुझे मैं कहरा हूँ कि आज ही बंदन तूटने वाले हैं चर्च आपके इस्वमसी के नाम में बंदन तूटते नहीं है मैंने फिर कहाँ शुरू में बंदन को तुड़वाना पड़ता है चर्च आपको बंदन तुड़वाने के लिए आपको यरुशलेम आना पड़ेगा कराके अनुटिड पलेस पर आना पड़ेगा जब लोग डाउन खुलता है अगर आप कहीं से मुझे देख रहे हो असाम से देख रहे हो केरला से देख रहे हो महराश्च पाकिस्तान कहीं से देख रहे हो बाई साथ आपको तुड़वाने आना पड़ेगा अगर आपको नहीं तूट रहा बंदन ठीक है कई बार परमेश्वर का आत्मा ये शुमसी ने सिर्फ पर हाथ रखे लोगों के और बंधन टूट गया, कई बार लोग प्लेस पर गए और बंधन टूट गया, लेकिन अगर आज आप मेरी बात पर विश्वास कर रहे हैं, क्योंकि जब जो परचार होता है, उसी तरीके से काम होता है, अगर ये बचन आज बंधन टूटवाने वाला बचन है, तो परमेश्वर का आत्मा कर रहे हैं, अगर आप खुशनसीब लोग हैं, अगर आप दूर भी बठ़े हैं, लाइव के अंदर, ओन-लाइन के अंदर, मैं कह रहा हूं अगर आप बच्चा आप तक स्टडी में फेल होरा है, मैं कहा हूँ अगर आपका बिजनस फेल हो रहा है अगर आज भी आप चक्कर काट रहे हैं डॉक्टरों के या द्वायां खा रहे हैं मैं कहा हूँ परमेश्वर का आत्मा करे बंदन नहीं तूट रहा आज बंदन तूटेगा चाड़ शमसी के नाम में आपका आमीन बंदनों करूंगा परमिश्वर को और देखो बंदन तूट गया 20 साल का बंदन इसका मतलब पहले नियमत सिमें पर नहीं जाता था और तीन बार मुह नहीं दिखाता था इसलिए 20 साल लगाई परमिश्वर और उसी समय क्या हो गया कि इसकी पतनी जाकर क्या कर रही है उसकी पतनी जाकर इसके 22,22 से बोलती एए करे कि वह उरत सुबह उठकर क्या करती थी पहले पहले अपने पतिसी को गृट बार insanely करती दिये भी फोनी दिखाती थी लेकिन पढ़ो देखो क्या लिखा लड़के उसके गर्में आपक में प्लिट के एक दूसरे को मारने लगे तब उसने कहा मेरी जो ऐसी ही देशा रहेगी तो मैं कैसे जीवित रहूंदी देखो यहां पर क्या लिखा यहां किलियर लिखा करया कि जब वो गर्वती हो गई गर्बती होने के बाद करे इस ओरत ने करे कि ये पहले प्राथना नहीं करती थी ये प्राथना में कमजोर थी हो सकता है कि आपकी पत्नी आपके बच्चे आपका पती प्राथना में कमजोर हो लेकिन आज मैं ऐसे लोगों के लिए भविश्यमानी कर रहा हूं कि आज आपकी क कमजोरी जाने वाली है शमसी नासरी के नाम में लेकिन ये प्राथना में कमजोर थी और ये क्या करती थी ये जाती है इसाग के पास और जाकर बोलती है इसाग के स्वेरे उठके पप्रे पती को मुझ दिखाती है बोलती है गुड मॉर्निंग इसाग गुड मॉर्निंग खु को मुँ दिखाती है आज भी सुबह उठकर अपने बच्चों को मुँ दिखाती है पहले परमेश्वर को मुँ दिखाई दो याद रखो करे के दुलन वही जो पिया मन भाए और पिया वही करे वो ट्रकों में लिखा होता है जो रात को पी कराए और पतनी को दो चार चाटे लगाए इसका मतलब यह नहीं कहरा हूं मैं कहरा हूं कि परमेश्वर का आत्मा कहरा है कि दुलन वही कहरे कि जो पिया मन भाए अगर आप पने प्या को नहीं खुश कर सकते तो कैसे उससे आसीज पाएंगे वो कहरा कि पतित पावन परमेश्वर साड़ा मतलब वो परमेश लेकिन वो दूला आपका ये शुमसी है आपको सुबा उठकर उसको मुह दिखाना है लेकिन यह इसाक को मुह दिखा रही है और इसाक ने इसको डाट लगाई बोलता है मुझे नहीं मैं भगवान नहीं उसको दिखा अपना मुह मैं भी तीन बार टाइम पर अपना मुह इसको नहीं पता के वो जुड़ुआ हैं लेकिन इसके पेट में जब पीड़ा होने लगी और मोज जैसी पीड़ा होने लगी तो यहां लिखा इसके 35 के 22 में इसके 34 के कितने में लिखा 25 के 22 में किलियर लिखा 25 के 22 में कि उसके पेट में जब पीड़ा होने लगी और उसी समय उसके गर में जब प्रॉब्लम हुई तो उसी समय बोलती है करीशाथ अब मैं यहवा से पूछने चा रही हूँ इसका मतलब पहले तुझे नहीं पूछना था पहले येशु के पास नहीं जाते थे लोग पहले परमेश्वर के पास नहीं जाते थे मूँ दिखाने के लिए लेकिन इसको जब गर्म में कोई पीड़ा हुई तो ये परमेश्वर से पूछने के लिए गई कि ये मेरी पीडा कब तक रहेगी तू मेरे उपर दया करेगा के नहीं करेगा अगर आज आज आपको कोई पीडा आपके श्रीर में तंग कर रही है तो मैं क्यारा हूँ कि आज सुबा उठकर परमिश्वर को करा के दिन में तीन बार मुद दिखाओ और परमिश्वर का आत्मा खरा है कि आज मैं तुम्हारी पीडा को खतम करने वाला हूं इश्वमसी के नाम में तुम्हारे श्रीरों में से पीडा भागने वाली है इश्वमसी के नाम में तुम्हारा हर एक प्रॉब्लम्स खतमने वाला इश्वमसी के नाम में क्या पीड़ा को खतम करवाना चाहते हैं के नहीं लेकिन कुछ लोग अपनी पीड़ा को ओर बढ़ाते रहते रहते हैं मैं कराओं के बाइबल केरियर रोने से करा और चिलाने से घर में अकेले बैठ कर पीड़ा खतम नहीं होती है जब तक आप परमिश्वर के सामने करा मून निदिखाती और प्राथन नहीं करते अगर अब तर्फ पीडा खतम नहीं मैं करा हूं कि जब मैं प्राथन करता हूं बहुत लोगों की हिलिंग होती है अश्च्रकरम होते हैं और गवाई आती है मेरे पास मैं करा हूं कि अब तक 24 करोना वाईरस के पेशन ठीक हो चुके हैं लेकिन पवित्रा आत्मा ने मुझे जो हमारे पास में में रिपोर्ट वाली गवाईयों की बात कर रहा हूं मैं लेकिन पवित्रा आत्मा उन लोगों को चंगा कर चुका है और बहुत लोगों ने डर के मार लेकिन अगर आप तीन बार मेरे कहने से नी आज वक्षन के कहने से तीन बार मुझ दिखाई दोगे तो परमिच्वा कातम कर almost हरेक बड़े से बड़ा बंदन बड़ी शरीर में पीड़ा पड़ी हुई कैसी पीड़ा हो करा कि आज वो बाहर आने वालीiste शमसी के नام में आपके चक्कर बंद होने वाले हैं शमसी नासरी के नام में लेकिन उसको छूटकारे को लेना पड़ता है आप लेने के लिए तयार है के नहीं यहां रिबका ने इस बात को समझ लिया मतलब आपकी क्या रिबका की भी अगर कोई भी प्रॉबलम्स है आपके क् करा है उसको जुड़वा बच्चे वो उसके साथ आश्रीशित बच्चे हुए श्मसी के नाम में बोलो आमीन मेरा परमेश्वर है वो आपकी पीड़ा को खतम करना चाहता है लेकिन बाइवेर बोलती है तीन बार प्रेयर करना compulsory है दानियल तीन बार प्रेयर करता था तीन बार मू दिखाना परमेश्वर को compulsory है अगर आप ने इसराइल के प्रमेश्वर को कराय कि सिर्फ प्यार किया और दिन में तीन बार मू नहीं दिखाया मैं कराया हूँ कि इसका मतलब कि बंधन नहीं तूटने वाला बड़े से बड़ा बंधन कराय कि आपको ज़्यादा बार प्रेयर करना पड़ेगा अगर आप ज़्यादा प्रॉब्लम्स में हैं तो ज़्यादा प्रेयर करें एलिया ने साथ बार प्राथना किया मैं कराया हूँ कि आप के उपर डिपेंड करता है कि आप कितनी प्राथना कर सकते हो परमिश्वर का आत्मा ने मुझे कार करा अगर इनकी आज कैसी भी प्रॉब्लम्स हो तो मैं आज इनकी प्रॉब्लम्स का हल बताऊंगा करा कि 120 बार मैं कहा रहा हूँ बार निकालो अपने ड्रीम्स को अगर आप होटल खोलना चाते हैं बिजनस करना चाते हैं क्या चाते हैं बैबल में लिखा बाई साब करा जो कुछ मांगोगे मिल जाएगा लेकिन तीन बार मुझे तो दिखाओ करा मुझे दिखाई तो दो अरे दान भेट दश्वांच तो दो करा मुझे दिखाई तो दो कतागर देते हो करा देखो परमेश्वर का चमतकार कैसे होने वाला है आपकी लाइफ में मिराइकल होने वाले हैं परमेश्वर करने वाला अधरात मिराइकल लेकर आप फिर से साथ दिन के अंदर रिबका ने जिस दिन तीन बार मुझ दिखाना शुरू किया उसके सेवन डे उनली फोर सेवन डे में उसने उसासीश को पाया कहां बीस साल का बंदन साथ दिन में उसने तड़वा लिया परमिश्वर का आत्म है अगर आज आपके अंदर ये विश्वास है तो रिबका की प्रेर के बाद उसको गर्ब में शांती मिली याद रखना कहता के वो आपको शांती की जूरत है और यहां पर करा उसके पेट में जो पीड़ा हो रही थी तो उसी समय लेकिन अम एक बाइबल में जब हम देखते हैं उत्पत्ती पच्ची के चपवी में एक रहस्या सीक्रेट सिपा हुआ है मैं आज आपको वो सीक्रेट बताऊंगा और वो सीक्रेट आपके जानने के बाद मैं कराँ कि आज करा बंद पड़ेवे बिजनस खुल जाएंगे शुमसी के नाम में करा कि आज बंद पड़ेवे काम खुल जाएंगे अगर आप तक भी आपको लगता है कि मेरे उपर शायद कोई बंदन है या किसी ने जादू टोना कर दिया या काला जादू कर दिया इसलिए मेरे काम रुके वे मैं कराओ कि आज का वच्छन आज का कलाम करा आप के लिए करा उत्पत्ती के 25 के 26 में लिखा कराओ कि आज ये सीक्रेट जानने के बार कराओ कि एसाव और उसके लड़के कराओ याकूब के उपर से बंदन टूट गया अरे इसाथ और कराओ रिबका के उपर से बंदन टूट गया जब माबाप के उपर से बंदन टूट गया तो आपके उपर से बंदन नहीं टूटेगा क्या लेकिन एक बात याद रखना किसी के उपर बंदन 40 साल किसी के उपर 100 साल सारा के उपर 90 साल 20 साल ये सच है आज भी बहुत लोगों के उपर बंदन पड़ा हुआ है लेकिन बंदन आज टूटे गा ही शो मस्री के नाम में हम देखते हैं हाँ पढ़ेंगे इसको ध्यां से रेखेंगे पीछे उसका भाई अपने हाथ से एसाव की एड़ी पकड़े हुए उत्पन हुआ क्या लिखा कि उसका भाई एसाव पैदा जब हो रहा था गर्म में से निकल रहा था तो उस समय एसाव जो था बड़ा भाई था लेकिन याकूब जो है चोटा भाई था और वो कैसे बार आ था अपने भाई की एड़ी पकड़कर हाँ पड़े और उसका नाम याकूब रखा गया जब रिपका ने उनको जन्म दिया तब इजहाग साथ वर्ष का था सारे बड़ा हालिलूया देखो साथ वर्ष इसका मतलब साथ साल बाद बंदन टूटा उसके उपर थे और यहां पर किलियर लिखा कर एक एड़ी पकड़कर मैं पूछ रहा था परमेश्वर से के पवितरात्मा जी मेरी समझ में नहीं आई यह बात करहें जब ऐसा पैदा हो रहा था जुड़वा बच्चे बढ़े थे लेकिन मैंने ऐसा कभी नीं सुना के एड़ी पकड़कर बहार आरह है AD का क्या रहसा है मुझे बता मैं आज आज आपको रहसाँ मुझे बता आज से लगा तो परमेशवर ने को सराब उप भिसक करेके ईंसानों की A.D. पर डसेगा उसको कहा A.D. पर डसेगा इसका मतलब यह सीक्रेट है करें इसका मतलब की शैतान को मतलब पता है जो लोग दिन में तीन बार मुह नहीं दिखाते हैं उनके पैरों में गड़बडी डाल देना है मतलब उसका ऊफिस इदर खुलना चाहिए लेकिन इदर गुल जाता है इसका मतलब एड़िया आपकी शैतान ने पकड़ी होई है और बहुत लोगों को नहीं पता करें कि वो डौक्तर पर早़बड़ जाना होता है लेकिन एड़ियो शैतान मैंने तुम्हारे पर अधिकार दे दिये तुम सापर बिच्छों के आप पैरों से एडियों से खतम कर दोगे पैरों से रोंगे तुम सापर बिच्छों को इसका मतलब के पहले शराप कहा था पुराने नियम में पैरों में था इसका मतलब आज भी परों में हैं इसलिए कई ओर्तों के परों में गूंगरू बन रहतीる हैं 24 घंटे बाइसाब's गर से बार 24 घंटे घर से बार आज भी दुकान पे जारी आज भी छोल्णे काने शारी है आज भी बजार में खड़ी ciekा मतलब क्या है चुरने की प्रेर करने क कि जूरत है करा कि आज भी बहुत सारे लोग जा रहे हैं शराब पीने के लिए दुकान पर जा रहे हैं उनके पैर बांद के बच्चे रख रहे हैं उनकी माबाप रख रहे हैं संगलों से बांद रहे हैं अरे उसके पैर बांदने की जूरत नहीं है अगर आप मुझे नेपा पेर को गलत दिशां में ले जाता है बच्चे खराब हो जाते हैं कि इस दिए पैरों के लिए कोई प्राथना नी करता आपको वतारों के बहुत सवारे लोग नहीं जानते इस रह्तिया को लेकिन जब मैं प्रभू बनाता एक अमेरिका की एक औरत ने एक पास्टर ने एक मेर कररहे का लोग सिर्ड परात रख्के प्रातना करते अरे तू कैसी हो रहता है मेंसमझ में आया लेकिन वो इंग्लिश और हिंदी में मारी ट्रांसलेशन कमजोर थी तौसी समय उसको समख्म ед नहीं आया क्या कररे लेकिन मैंने उसको पुछा, वो कहती है, मैं इसके पैरों पर आशीज दे रही हूँ और येश्व मसी ने क्या का, कहता है, मैं पैरों को ब्लेस करता हूँ करा कि तुम्हारे पैरों में सू समाचार के जूते हो करा कि इसलिए सू समाचार के जूते अपने पैरों में पहलो परमेशुर का आत्मा अपने लोगों के पैरों को चुद करना चाहता है और येशुमसी यही बात बताना चाहता है अपने लोगों को लेकिन लोगों को पता ही नहीं है उनके पैरों में करा जब आप किसी के घर पर जाते है तो कहीं बार आप देखते हैं कि यार ये बंदा मेरे घर पे आया था और मेरे घर में प्रोब्लम आगी इसका मतलब पैरों पे शराप है किसी के और कहीं बार किसी व्यक्ति के कल भी में एक लड़की को बोल रहा था कल भी में एक पडिवार को बो रा था वो दोनों भाई बेन आए वे थे अपट्मिन्ट करने के लिए तो मैं उसको बोल रहा था जब प्रेर कर रही थी तो हम आपस में उनके लिए बता रहे थे कि आज तेरे पाहर इतने शुद हैं तुव हमारे चर्च में आईया और एक हमारा काम हल हो गया आदी शमसी के नाम में गुड नियूस हमारे चर्च में आ रही है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह कि किसी के आने से और किसी के जाने से ताज बंधन टूटने वाले हैं चर्च शमसी के नाम में तो आज यहाँ पर 8.0 का एक रहस्या था और यहां पर मैं उस को तुटवाना पड़ता है और प्राओस काूट तूटें कैसे हैं रेकिन वो तूटते कैसे हैं मैंने का प्रभू फिर वो तूटे हैं कैसे प्रभु ने मुझे कहा याकूब देखो याकूब ने उस बंधन को तुड़वाया जब वो पैदा वा वो एडी पकड़ के पैदा वा इसका मतलब साइन इसका मतलब क्या था कि दम दम वाले लोग प्राथना में दम वाले लोग जो परमेश्वर के प्यारों में पड़े रहेंगे प्रभु के चर्णों में पड़े रहेंगे वो बंधन तुड़वाएंगे आधराती शुमसी के नाम में जो एडी इसका मतलब याकूब की कहानी प मेरे वंच के उपर से शराफ खताम ना करे और परमेश्वर ने का तू आज से फेमस होगा पविटरात्म ऐसे बच्चों को ऐसे परिवार को ढूंड रहा है जो लोग कर रहे के तीन बार मुद दिखाते हैं और परमेश्वर के सामने उसके पैरों में पढ़े रहते हैं मैं करा हूँ कि आज आज आपके बच्चों के पैरों के उपर से आपके पती के पैरों के उपर से आज आपके पैरों के उपर से शराफ टूट रहे चर्ची शमसी के नाम में आज आपके बंदन टूटने वाले हैं शमसी के नाम में और भविश्वाणी करता हूँ साथ दिन क आपने प्राथना में परमेश्वर को दम दिखाओ ताप के उपर से बंदन टूटने वाले इस्व मसी के नाम में लेकिन शयतान क्या करता है जब आप ओन्लाइन चर्ठ की बाते सुन्घी हो इस समय शतान क्या करेगा इस समय आपके पैरों को उठाने की कोशिश करेगा अभी क्या करेगा ने-óriaर खाने का टाइम हो गया ने-अभी कोई बाहर गेट पर आगा घंटी बद रहाय चल यार अभी का करेंगा अभी आपके एडियो को एडियो में एक रैस्या छिपावा है आपके जब ओन लाइन चर्च चल रहा है मैं कहा रहा हूँ कि अभी मुझे प्रेयर करने की जुर्थ नहीं है सिरफ मैं बचन सुना रहा हूँ सुरा तूति यहां से काम कर रहे इसUU मसीन कर रहे हैं आपके बंदन टूट रहे हैं बच्चा कमजोर है आजसे तकड़ा होगा स्टेडी में कमजोर है आजसे नंबर वन होगा याद रखना क्या रहा हूं बिजनस नहीं चला चलेगा जो अपनी मिली मिलेगी और एक जो कुछ नहीं हो रहा वो होगा लेकिन अपनी एडियों पर कंट्रोल करो चर्च अपनी एडियों पर कंट्रोल करो पाप के लिए जो एडियां उठा रहा है वो शेतान उठा रहा है पाप के लिए जो लात उठा रहा है, शेतान उठा रहा है, इसलिए इशमसी ने कार करा, मैंने तुम्हें अधिकार दिया है, सांप और बिच्छों को रोंदने का, कहता है, तुम रोंदो गया थे, सांप और बिच्छों को रोंद डालो इशमसी नाचरी के नाम में, अगर नहीं रोंद रह के लिए आएंगे तो करता है कि मैं बंधन तोड़ दूँगा यह परमिश्वर का बड़ा प्लैन है आपके लिए करो मैं मजाग नकाराऊ हूं से रिएसली वोल रहा हूं मैं कहाराऊ अगर हालेलुया के जाप अगर एक सो साथ بार लगा लोगे तो मैं कहाराऊ परमिश्वर का लोगों का ध्यान का अपरमिश्वर करना हालेलुया के जाप 120 बार जाप करना स्टार्ट करो पवित्रात्मा करें आपके अंदर दम है कितनी बार कर सकते हो लेकिन अगर जादा नहीं कर सकते 120 बार आप जरूर करो क्योंकि आपकी उमर 120 साल है याद रखना परमेश्वर का आत्मा ऐसे लोगों को प्यार करता और ढूंडता है और वो ढूंड रहा है और अपने लोगों को कह रहा है कहता है कि आपको करने अन्यवाश्चा नहीं मिला देखो चर्च बोलते ही करा है कि आप बोलो कि जजैकार करो तो परमेश्वर की दो काम करने से मैंने क्या बताया नंबर एक हालेलुया का जाप करने से जैजैकार करने से और परमेश्वर की महिमा करने से तीन बार उसको मुझ दिखाने से दिन में इसका मतलब तीन बार आपको घुटने टेकने प्रेर करने और परमेश्वर करा बंदन वो करने उतरेंगी मुशा को का मुशा केरा कि अपने लोगों को बोल दे इंन सत्र के जौंड को इकठाकर इसका मतलग पहले कठे नहीं होते करें सत्तर के जौंड को इकठाकर अगर आप एक लाख लोग मेरे साध करते इसी समय जुड़े वेए मैं कह रहा हूँ कि याद रखना कुछ लोग सोचते हैं कुछ लोग सोचते हैं शायद मैं जब प्रफेस्टी करता हूँ कि मैं S, R, M, P, N वालों नाम वालों के लिए मैं करता हूँ लेकिन परमिश्वर का आत्मा बोलता है कि एक नहीं सब के उपर मसा उतरता है लेने वाला चाहिए दम दिखाओ परमिश्वर को अपना मू दिखाओ तीन बार परमिश्वर आज बंतन तोड़ेगा मूसा ने सतर जुंड को इकठा किया एक साथ और उसके बाद जब उसने प्रासना किया सब के उपर मसा उतर गया सब भश्यवाणी करने लगे आप उन सब के उपर से बंतन तूटके मैं समय कहा रहा हूं कि आप अगर एक लाख लोग इस समय मेरे साथ ओनलाइन जुड़े वे ओनलाइन ओनलाइन चर्च एक लाख लोग आप देखने लगाता पवितरा आत्मा मुझे कह रहा रहा है कहर exaggerated आप में जब मैं कहा रहा हूं कि मैं इसवचनावार मसा उतर ग सब टर जाए आज इसि-मसी का नाम में आपके पर मसा उतर गा वह इसमसी के नाम में तो आपके बच्चे भी भश्यामानी करने लगेंगे आपको नएने ड्रीम्स आने लगेंगे आपको परमेश्वर आज इस वच्चन के बाद अगर आप तीन बार मुद दिखाते हैं तो परमेश्वर का आत्म करा आप नया बताऊंगा इनको तेरे चक्कर कैसे तूटेंगे नया बताऊंगा योश्व को बताया परमेश्वर ने हम देखते हैं एक जगह योश्व की किताब 6 के 20 में पढ़ते हैं यहां पर क्या और आता हैं बहुत बार लोगों के बंदानी तूट रहे थे लेकिन परमेश्वर ने सीक्रेट दिया जब आपने निर्कमन में 24 के चोवी में पढ़ा था तो हमने क्या बताया था कह़ए किरा कि लालच कराये कि अगर तिरी भूमी का कोई लालच कर रहा है बहुत ओरते प्राथना कराती है मेरी लड़की को कोई भगा के ले गया अरे तेरी लड़की का लालच कर रहा है दिन में तीन बार मुँ टेक करे पर्मेश्वर को मूँ दीखा अरे मैं कराओ आज ही कराओ के एक ओरत आई और बोलती है पास्टर जी मेरे लिए प्राथना करतो प्रोफेट जी करें पापा मेरे लिए प्राथना करो के मेरी बच्ची का मन वहाँ से हट जाए नयने का ठीक है मैं तो प्रुमीशन को तीन बार मूँ दिखांगा लेकिन मूँ दिखाई तो तेरे को ही देनी पड़ेगी मूँ तो तेरे को दिखाना पड़ेगा तो तीन बार मूँ दिखा उसके बाद मेरी प्रेयर के बाद एक स्वर्दू जा रहा है और तेरी लड़की का मन्टेंज कर रहा है आजी शुमसी के नाम में आप घब रहे हैं वे बच्चों को लेकर अगर बच्चा स्टेडी में कमजोर है मैं कह रहा हूँ आभी एक्जाम चल रहे हैं बच्चों के मैं कह रहा हूँ कि अगर एक्जाम में कोई प्रॉब्लम आ रही है कोई समस्या रही है जोब में समस्या रही है मैं कह रहा हूँ आप तीन बार मैं कह रहा हूँ कि फिर मुसा का हफते में एक बार नेकिन यहाँ पर किलियर बात का मेसेज है कि तीन बार मुँ दिखाना पड़ेगा अगर आप तीन बार मुँ दिखाते हैं तो दानियल की तरह अगर आप नियमेत रूप से प्राथना करते हैं जबहने अगर बहुत लोगों को ने तक कर रहे है बहुत लोगों को प्यार आने वाली है बंदन है कोई लेकिन उस बंदन को कैसे तुडवाना हम देखते हैं बाइबल के अंदर योशु के च्छें के बीस में मैं बता रहा हम आपको के यहां पर क्या था कि इसराइलियों ने जब पाप किया तो परमेश्चर उनके जिरुद हो गया और यरीहों के लोग जो हैं के व बहुत तकड़ी दिवारे थी उस दिवार को कोई तोड़ना कोई असान बात नहीं थी मतलब कि अगर वो दिवार अगर तूड़ जाती थी तो उनको पता लग जाता था कि सच में उनका देवता नराज हो गया है और परमेश्वर ने उस दिवार को तोड़ दिया है मतलब क उनको ये पता लग जाता था के सच में के देटा से भी उपर कोई है इसका मतलब कोई है इसका मतलब इंसान से भी उपर कोई शक्ती काम करती है मतलब वो दिवार ऐसी थी कोई बारूद भी अगर उसमें लगा दो तो भी वो टूटने वाली दिवार नहीं थी तनी ताकतवर उन्होंने दिवार बनाई थी उसको बोलते हैं येरिहों की नगरी की दिवार तो हम पढ़ेंगे कि यहां पर क्या हुआ कि वो दिवार जो तूटनी थी इसका मतलग वो क्या था बंदन था अगर आज आज आपके सामने कोई बंदन है कोई करजे की दिवार खड़ी है आप र उस दिवार को तुड़वाना पड़ेगा बाइबल अपने बच्चों से सिखाती है कि आपको दो का मैं ओन लाइन इसलिए आया हूँ कि आपके सामने में लोगों को बताऊं कि बहुत सारे लोगों को पवितरात्मा की बात बताऊं कि पवितरात्मा कैसे लोगों को लोग लेकिन परमिश्वर के आत्मा ने मुझे निचोड़ा और मुझे का करा बेटे इनको बता करा कि बंधन तुड़वाना पड़ेगा बेटे बंधन तुड़वाना पड़ेगा आपको बंधन तुड़वाना है आपको क्या करना है करा कि इन बातों के लिए करा आपको ज पूचा करने के लिए जा रहा है शमसी के नाम में ये चक्कर खतम नहीं होता वाई साव उसको खतनम करना पड़ता है बंतन तूटते निये दिवार गिरती निये गिरानी पड़ती है हम देखेंगे योश्यू ने कैसे दिवार गिराई यहाँ जो अपने लोगों को अजाद क फैल जाता था दिवार यहाँ फैल जाती थी और उस नगरी में यहाँ पर योश्यू से बंधन तुड़वाया और खेम करा यह जब येश्यू मसी आया तो यह रियों की नगरी से बंधन को तोड़ा अंदे दिखारी को चंगा किया याद रखना इसका मतलब के पुराने न कि लाने से कोई प्रॉबलम आपके घर में आई है तो मैं क्यारा हूं कि यह रियों की नगरी का बंदन आद में आपके ऊपर से तुड़वा कर जाओंगा इसका में पढ़ें देखो वो चक्कर कैसे तूटा तब लोगों ने जैजैकार किया और याजक नर्सिंगे फूगत यहाँ पर किलियर लिखा करा कि परमेश्वर ने योशु को दिमाग दिया माइंड दिया और उसको बताया करा तेरे लोग प्राथना भी करने और रो भी रहें लेकिन बहुत सारे लोग निराश हो गये हैं कहते हैं कि आप हम परमेश्वर की प्राथना निकरेंगे हो सकता ह कि आप भी किसी बिमारी को लेकर निराश हो गए हो, आप भी किसी करजे को लेकर निराश हो गए हो, हो सकता है कि आप भी किसी समस्चे को लेकर निराश हो गए हो, आपके सामझे कोई दिवार खड़िये, करजे की दिवार खड़िये, उतर ही निराई, अरे भाई साथ, लेकि कि अगर बंदन तुड़वाना है करा तुम्हें साथ बार कितनी बार साथ बार कता है साथ बार आपको चक्कर लगाना है कितनी बार साथ बार कता है इस नगरी के कता है साथ बार इस दिवार के चारो हो साथ बार चकर लगाओ और उन्होंने जब पहला चकर लगाया बंदन न टूट सकता था क्यों नी टूटा पर विश्वर ने का इन में कुछ लोग ऐसे थे जो घमंडी थे वो बड़े लंबे लंबे तकड़े तकड़े थे वो कहते लै यो शुतू क्या किया एक दिवार मुक्का मारके तोड़ देंगे पता आपको शिम्शोन इतना ताकतवर था सं कि पाप की दिवार कई बार बहुत मजबूत होती है बहुत लोग अपने पती के लिए प्राथना करते हैं कि मेरा पती दूसरी ओरत के साथ गलत काम करता है जी शादी करने जा रहा जी हट जाए मेरा बच्चा नशे करता है जी हट जाए बहुत बार लोग कोशिश करते हैं सालों साल से लेकिन अटता नहीं है बाई साब अरे बहुत लोग रो रहे हैं साल साल से प्राथना कर दें और कह रहे हैं कि पास्चर जी मेरा बाप विश्वास करें मेरी मा विश्वास करें लेकिन करनी रहे लेकिन कारण क्या है कारण ये है करें के ये बंधन जो है ये बहुत तकड़ा बंधन है और ऐसा अगर बंधन पढ़ाए किसी पर मैं करां के चार्च आतराद तुम आज़ाद होने वाले हो आमीन बोलने के बाद आज यहाँ पर योशु को परमिश्वर ने कहा कहता है तुझे चक्कर लगाना है लेकिन साथ बार भी वो तुड़वा सकता था लेकिन पहले वो तोड़ रहे थे शायद सोच रहे थे कि तूट जाएगा लेकिन एक तरीका बताया था उनको इसका मतलब कि आपको जब आप बे धंगों कर पराथना करते हैं दे ढंगे ढंग से तो आपके बंदन नहीं टूटते सालों साल और शातान आपके परहस्ता रहता है मेरे साथ एक पादधी था मेरे साथ उसने बाइबर ट्रेनिंग किया और मेरे साथ एक जगे दुस्टात्मा निकालने के लिए जा रहे थे और वो लड़का मेरे से पूछन लगा कहता है यार प्राथना और बाइबल तो कहता है मैंने तरे साथ ही पढ़िए बाइबल में ट्रेनिंग मैंने तरे साथ करिए लेकिन यार ऐसी क्या बात है यार तेरे अंदर क्या बात है मेरे अंदर क्या बात है में करा एक बार दो बार तीर बार चार बार करता है करा आपको करता आप जब चर्च से आते हो करा कि आप पहली बार आते हो अपने चर्च में और उसके बाद घर चले जाते हो लेकिन यहां पर सिखाया है करता जब चर्च जाओ तो करें जय जय कार के नारे लगाते वे जाओ करा है जब चर्च में जाओ करा है बस के पिछे सोते वे जाओ है ना सोते वे जारे चर्च जारे है साटा चर्च जड़ा सतर किलोमेटर रहेगा साटा चर्च जड़ा सो किलोमेटर रहेगा और जब चर्च से बाहर निकलती है पबलिक कैसे जाती है तो बहुत बड़ा काम करके आजासिश लेकर आए है लेकिन परमिश्वर का आत्मा क्या कर रहा है चक्कर लगाना है तो करा है चक्कर लगाना है चाहे वो येश्व का चक्कर लगाना है चाहे वो सुबह उठकर बाइबल का चक्कर लगाना है लेकिन वो जैजैकार के नारे से तूटने वाला है वो हालेलुया के नारे से तूटने वाला है यहां पर योशु के लोगों ने जब साथवी बार में चक्कर लगा करा पहले बार में तूसरी बार में और चटी बार में वो क्या बो रहे थे बोरते हैं उतका घमंड चूर चूर हो गया बोलते पादरी आप तो तो ही कुछ करा करा कि आप तो ठक गये हैं हम आज बहुत बार लोगों को अपने पैसे पर घमंड है इसलिए परमिश्वर कई बार ओं लेट करता है उस सोचते हैं शायद पैसे से इलाज हो जाएगा चायद एक बार प्रेयर करने से इलाज हो जाएगा दो बार प्रेयर करने से इलाज हो जाएगा लेकिन परमिश्वर का आत्मा करा तीन बार मूँ दिखाना पड़ेगा चर्च आपको दिन में तीन बार मूँ दिखाना है अगर आपके उपर ज़्यादा बंदन पड़ा है ज आज परमिश्वर आपको देने के लिए तैयार है लेकिन क्या आप येश्व के चर्णों में बैठने के लिए तैयार हो क्या परमिश्वर के चर्णों में बैठने के लिए तैयार हो अगर आप बैठते हो तीन बार मुझ दिखाई देते हो परमिश्वर को मैं कहा रहा हूं कि एक दिन करा है कि लोग आपका मूँ देखने वाले आपके बच्चे चमकने वाले शमसी नासरी के नाम ने और यहां पर साथवी बार में जब उन्होंने हालेलुया बुला तो कहा है वो दिवार गिर गई साथवी बार के चक्कर में ओई दिवार क्यों गिरी क्योंकि परमेश्वर का हुकम था कि साथवे दिन विश्राम दिन को मनाने के लिए आना उन इसराइलियों को सिखाने के लिए कि अगर तुम्हारे बच्चे कैद हैं तुम साथवे दिन विश्राम दिन को नहीं मनाते करा है कि साथवे दिन करा है कि तुम चक्कर नहीं काटते तुम चक्कर काटते हूं साथवे दिन मेमानों के करा है आज जो बाइबल में लिखा उस बातों को पूरा करना है यहां बाइबल बता रही है इस बात के लिए करा कि अगर आज भी चक्क्र नहीं टूटा तो यहुशू के दोबारा परमेश्वर नहीं यह चक्कर इस्राइलियों का खतम कराया अगर आज तक भी आपके दादें पर दादों कोई अगर आपके परिवार में कोई चक्कर पड़ा है कोट का चैवी का चक्कर है अरे तलाक का चक्कर है बार बार तलाक हो रहे हैं तो येशु के बच्चन को मानने से चक्कर खाक्तम होने वाला है शमसी के नामे आप कवड़ आपने हाथ़ो को अठाई और अपने पड़ो सी चेहात मेरा हो और अपनी पतनी इक बच्चों को बोलो कि आध से मैं करतीन बार मुह दिखाऊंगा तुझे किसको दिखाऊंगे इसको दिखाऊंगे इसको नहीं बोलाँ मैं परमेशर्ट के तीन बार मुझ दिखाऊंगा मैं तेरे चर्णों में तीन बार आऊंगा और मैं हालेलुया के नारे लगाऊंगा ऐसे बच्चों को ऐसे परिवार को ढूंड रहा है, मुझसे कर रहा है, ऐसे लोगों को बोल, कि पुईतरात्मा कर रहा है, ऐसे लोग जो अगर मुझे तीन बार दिन में मूँ दिखाएंगे और हालेलुया के नारे लगाएंगे, और कर रहा है कि आज याद रखना, कर रहा ह आज इसे में बंदन तूटने वाले हैं लेकिए अगर अब तक नहीं तूटा अगर अब तक शराफ खातम नहीं वे आज फिनिश होंगे इस मसी के नाम में अपने हाथों को उठाओ और आज खोदा से काओ आज मैं आत्मा में देखता हूं सच में परमिश्वर में तेरा दास खर्च करके मेरे प्रभू ये सच में तेरे इस समय प्वित्रात्मा तेरे कलाम को सुन रहे हैं और तेरी बातों को सुन रहे हैं मेरे पिता परमिश्वर में विश्वास करता हूं प्वित्रात्मा जो इन्होंने बड़े ध्यान से मेरे प्रभू जी आज तेरे वचन को सु मिला था कि साब को के एडियों को तू चाटेगा इनके एडियों को काटेगा पुझतुरात्ब मैं शराप को तोड़ दिता हूं ञोने पक्रेमित। तोड़ा है करें जो लोग तीन बार मुझ दिखाते हैं जो लोग साथ बार मुझ दिखाते हैं जिनके अंदर दम है परमेश्वर के चरनों में बैठने का पुईत्र आत्मा जी सच में मैं प्राथ न करता हूं मेरे पिता सच में व्याभी चार नीस्तरी के उपर से जब तुन में बच्चों में कोई कमी है अगर आज इनके घर में कोई घटी है मेरे प्रबु अगर आज इनके परिवार में कोई समस्या है मैं प्रबु आज इनके लिए गिड़ गिड़ाता हूं तेरे सामने मैं आज इनके लिए हाथ उठाता हूं प्रविश्वर तेरे सामने मेरे प एंसर की कोई दिवार खड़ी है, कोई शूगर की कोई प्रोब्लम्स खड़ी है, अगर कोई आज डाइबेटिस की प्रोब्लम्स खड़ी है, कोई भी पवित्रात्म जी आज सरवाइकल है, किड्निया खराब है, आज घुटमे में दर्ध है, अगर कोई धुष्ट आत्मा तं आत्मा ची अगर गर कोई डीवार बनकर समसें के सामने खड़िये मैं आज हालेलुया बोलकर आज इनके उपर से उस दिवार को ग्यां देता हूं ऑज हालेलुया अगर आज आप आप हालेलुया कहे रहे हैं प्रमेश्वर आज बंदन तोड़ रहा है चर्च मैं आत्मा में देख रहा हूँ के सुर्टूत आपके घर जा रहे है और आज आत्मा कह रहा है मेरा बेटा मेरी बेटी अपने दिल के दर्वाजे को खोड़ और आज इस प्रात्ना में शामिल हो जा अबालबा शबालबा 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 तोड रहा हूं ओ गुलजार तेरे उपर से बंदन परमिश्र तोड रहा है और रहमान पवितरात्मा कह रहा है ओ शबीन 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 गिल पवितरात्मा कह रहा है तुसे मैं तेरे उपर से बंदन तोड रहा हूं शैनाज मैं तेरे उपर से बंदन तोड रहा हूं आत्मा तेरे बच्चे देख रहे हैं, आत्मा कह रहा है, जस्वीर सिंग मैं तेरे उपर तया करने वाला हूँ, और जिसमें परमेश्वर का आत्मा कह रहा है तरी पतनी से, कि बहुत बातों में तू चिंता करती है, आत्मा तुमारे उपर से बंदन ठोडने के लिए जा रहा है, और ِक स्वीर सिर्णाफ जाने पाऑं इस्वीर मासी क के लाए है, घरजा जाने पाऑं इस्वीर मासी के लामें, हरे इसी समय में हातों की तरफ देखो, और आज पविटरात्मा आपके उपर से बंदन ठोडन तोड रहा हूँ, और आत्मा मुझे बोल रहा है, कि आज उनके कर्दतारत्य मूढ दिखाया करणा पॉइतरातमा आज अर्मेश्वर को तोड़ दे के लिए जा रहा है अज पॉइतरात्मा कोई नुक्सान हो रहा है अगर किसी का नुक्सान कोई पिड़ा दे रही है रिपका की तरहें आज ही वो पिड़ा बंदो जाए इश्वमसी नासरी के नाम में और इसी समय पत्रियां बार इसी समय रसोदियां बार आए देखो अभी इसी समय काया पिलाया बार आरा इश्वमसी नासरी के नाम में आमीन बोलकर बंदन को तोड किये हैं अगर कोई नए लोग मुझे बाच कर रहे हैं इस समय काऊ पविटरात्मा जी मैं कहरा हूं फिर से कहरा हूं अगर आप यरियों की नगरी के बंदन अपने उपर से तुड़वाना चाते हो तो आत्मा बाते कर रहा है और परमिशर का आत्मा कहरा है कि रहा है कि मैं से तुमोजे देख रही ए और आत्मा के रहा है तरहीं फैमिली के वपर से बंदन को तोड़ रहा हूं परमेश्वर का आत्मा क्या रहा है चिनता पड़कर तो ये शरीर में तरहे परिवार में को इंपेक्शन है और पौईतर आत्मा खातम करने के लिए जा रहा है शुमसी न करने वाला है नहीं तो आप मुँ दिखाते हो परमेश्वर आपसे मुँ पलट लेता है याद रखना पाप करने वाले को परमेश्वर कभी नी देखता परमेश्वर देखना पसंद नी करता लेकिन वो येश्व मसी में होकर आपको देखता है याद रखना ऐसे मुँ करता है परमेश्वर लेकिन ये जो कोई पश्चाताब करता है फिर परमेश्वर यूँ आपको देखता है येश्व मसी के पीछे से होकर आपको देख रहा है इसलिए आज परमेश्वर मेरे पीछे से होकर भी आज अपने दाश के उपर से होकर भी आपको वाच कर रहा है और आपके बंदन तोड़ रहा है अगर आप पस्चाताप कर रहे हैं अपने हाथ औ को उठाओर काओ पोईत्रात्म जी मैनने अपनी सिंद्गी में बहुत गुणा किए है मैंने बहुत बाहर गलत काम किये है परमेश्वर मुझे शमा कर दे पुईतरात्मा आज इसी समय मैंने बहुत बाहर गाली गुनोच किया है बहुत बाद लड़ाई जगडे नशा किया है बहुत बाहर मैंने गलतिया की है परमेश्वर कहो के पुईतरात्मा कोई भी पाप मुर्ती पुजा किया कोई पाप किया पेड़ों में पत्थरों में बजारों में गलियों में मैंने तुझे ढूंडा परमेश्वर मैंने भी अबिचार किया कोई भी पाप किया है मुझे शमा कर दे इस समय पौइटरातमा मैं विश्वास करता हूँ ये शमसी मेरे पापों के लिए क्रूस पर मारा गया गाड़ा गया तरी से अने मर्दों में से जी उठा आज भी जिंदा परमेश्वर है मैं विश्वास करता हूँ आज आतमा आपसे बाते कर रहा है और आत्मा कहरा है मैं आज जुन्याजाद करूँगा आत्मा बेख रहा है आमीन बो आज कहो कि मेरे काम धुल चूके है और लाइफ देखा है इसी समय पाकिस्तान के उपर से बंदन फूट जाएन इसी समय प्राथना करता हूँ अंबरस शहर के उपर से और शिसमें जो अमरत सर से जलंदर से मोगे से इसी समय पवितरात्म जी मैं प्राथने करता हूँ जो कपूर थले से भटिंडे से और लुध्याना से इसी समय राजपुरा से इसी समय हर्याना पंजाब से दिल्ली से पवितरात्मा चतिसगर से उडिशा से और केरला से इस पंधन जाए शमसी के नाम में अतमा आ है अनीता तू मुझे देख रही है सा है तोड़ी सा च्थीशा YouTubeन шों nod कि अद्र है कि काँ काने था नी हो टेक्स काम किया लेकिन ने कोई काम किया लेकिन काम नी बना प्रेक्छा करने के लिए घृरा को पुर्चन की अदर गुछ एख ठीम को ए रहोmay दो wären और रहे हम कुछ तुमिछ बढ़्सार को इसे समय बेस्स कर और और कोई कुछ हिससे नाम देखता है और परमिष्ड का आत्मा मुझे कर रहे तेरा बढ़े है कोई नेघर में बैड बाहरे और नीचे कुछ Czyli आपका घर का व्यक्ति ने हाथों की तरफ देखो और ये किरने उतर रही है जैसे मुशा के उपर से किरने उतरी और शीशा में वो चंगा हो गया हरे एक व्यक्ति चंगा हो गया याद रखना कि येश्व मसी को जब क्रूस पर मारा गया उसके जो भाला मारा जी सैनिक ने जो उसके खून निकला चिंटा निकला उसकी आँख चंगी हो गई काणी थी सिपाई की आँख लेकिन पवित्र आत्मा आज आपके उपर से वो खून के चिंटे जो बार बार शैतान के चिंटे आ रहे हैं जो जद उटोने आ रहे हैं जो बाल कट रहे हैं जो उल्टियां लग उसकी planning बार ईशवमस्री नाथरी के नाम में, और आत्मा कहा रहा है, इसी समय आपके किछन से, और इसी समय वो दुष्ट आत्मा जाए इशवमस्री के नाम में, आपके घर से जहां भी जाओ, आप सुरक्षी तरह बार आत्मा बाते करे, ओ राचार, रवा, सना. योवा, रे आज अगर मैं त छोड़ता हूँ पवाविट्रात्मजी ऑज़ हुआज अगर मैं तिरा दास हूँ इसही समें परमेश्वर जिन लोगों के पस मकान नहीं अपने अक्टूबर के महीने में नवमनबर के महीने में ये अपने मकान में जाने पाएं इसमसी के नाम में और मैं कराँ आर एस एम पी एन नाम वाले लोग अपने मकान को देखेंगे इसमसी के नाम में मैं फिर कराँ टी एस एल के आर नाम वाले लोग एक बेटे की आशीश को देखने वाले हैं इसमसी के नाम में मैं देख रहा हूं इसी समय बहुत सारे लोगों को देख रहा हूं RSM, PN नाम वालों को कोई शुगर का अगर diabetes का किसी के घर में problem है, आप चंगे होने के लिए जा रहे हो, मैं किसी को देख रहे हो, टांग मू, टांग मू, टांग मू, मू जरा, ऐसे कुछ नाम है उसका, उस इसके किड़नियों हैं, प्रॉबलम हैं, पत्रियां, रसोलियां, अब इसी समय मेरे हाथ के तरफ देखो, अबलबा, शबलबा, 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 बरमिश्वर, इसी समय, मैं आप से बिल्ती करता हूं कि प्रभू इसी समय मेरे हाथ के उपर से वो किरने इनके घर में जाएं आज इनको टच करें इश्मसी के नाम में टच करें इसी समय इश्मसी के नाम में पत्रियां बार इश्मसी के नाम में रसोलियां बार इसी समय आपके रिपोर्ट नौर्मल आई इश्मसी के नाम में और इसी समय आश्यरे करम होने लगे खुजर फैमिली तेरे घर में आश्यरे करम होंगे बटी फैमिली, गिल फैमिली, मट्टू फैमिली, सिंग फैमिली तेरे घर में कुमार फैमिली और शर्मा फैमिली पी आर के साथ ब्लेस होने वाले हैं इश्वमसी के नाम में ब्लेस करता हूं इश्वमसी के नाम में आत्मा बाते करें और इसी समय इश्वमसी नासरी के नाम में इसी समय मैं देखता हूं रेखा आत्मा करें के परमिश्वर तेरी जिंदगी में काम करने के लिए जा रहा है इसी समय तो घर में कोई इसी समय जे कोई प्राब्लम से बच्चों में कोई प्राब्लम से है यु अ कोई मुझे इट्ली से वाच कर रहा है और परक्षिट्म कर रहा है उनके नाम RSMPD से है लेकिन एक रेखा बैन के लिए ़े ऐ़न के एंदर है लडखी को PR मिलेगी एउर्रो नाम में और तिल्ली वालों को आज से साथ दिन के बाद जहां पर जिस जिस एरिये में ज्यादा है इसी समय परमिश्वर हिलिंग दे इसमसी नासरी के नाम में इसी समय छुटकारे दे हर एक डर भैक आत्मा खांसी दुखाम बुकार बट इसमसी के नाम में और जो बच्चे स जाओ जाओ ब्लेस करो इसमसी नासरी के नाम में और इनको ब्लेस करो इसमसी नासरी के नाम में आत्मा में देख रहा हूं और इसे मैं परमिश्वर का आत्मा बात ही कर रहा है और वो कर रहा है नीलू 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 तरे पास कोई बच्चा नहीं है आत्मा बोलता है आप जाने अग्त कुँछ कुछ पी quartz कि अगल कर अक्र Mrs separate service उह歌 हूं लोगों ने प्राथन को रशीव किया आत्मा ने मुझे का Rolex उनके उपर से बंदन टूटने के लिए जा रहे हैं और मैं अपने हाथों को उठा रहा हूं और कि समय में साथ बार ताप के ऊपर मैं उस अनुर्णिंटिंग को छोड़ता हूं येशु के नाम में येशु के नाम में यसु के नाम में, यसु के नाम में करजा जाएं इसी समय इसी समय गरीबी के शराप को थोड़ता हूँ इसी समय मसबंदर को थोड़ता हूँ इसी समय बहुत सारे लोग मकान खरीदने पाएं, बहुत सारे लोग गाड़ी को खरीदने पाएं बहुत सारे लोगों के पास fund को मैं रिलीज कराता हूं अब इसी समय जेस्ट को बहुत सारे लोगों की dukaan खुलने पाये शमसी का नाम में बहुत सारे लोग नएने ब지नस के साथ खड़े होने पाये शमसी का नाम में Receive करो मेरे हाथों की तरफ देखो और इसी समय जिसको उल्टिया लग रही है अब इसी समय वीडियो भेजना जिसको ब्रेस्ट मेरे सोली हैं पत्थरी हैं या कोई भी प्रॉब्लम्स है मेरे हाथ के तरफ देखो और मेरी आँखो की तरफ देखो उनकी पत्थनियां उनके बच्चे जिनमें दुस्ट आत्मा है आज आज़ाद हो जाएंगे वो इफते प्र गंदी आत्मा छोड़ इनके घर को चल निकल जा गंदी आत्मा हो मैं तुमे देख रहूं निकलो इनके घर से और मैं इसी समय परमेश्वर येश्व मसी के नाम से इनके उपर से मैं बंदनों को तोड़ देता हूँ सारा खाया पिला इसकी जाती में से इसके गले में से ओ आदे हिस्से में जो सिर में दर्द करा रही है इसके टांगों में दर्द करा रहा है निकला आप पार इश्वमसी के नाम में आप बेख रहा हूं किसी को कोई काले सूट में ओ वाइट चुननी में कोई ग्रीन चुननी में और एक बहन ने रेड चुननी और रेड शुट डाला है और अभी इसी समय वो उल्टी हैं कर रही ह अपने बच्चों की पढ़ाई में साथ दिन के बाद मैं आपके लिए भईश्यमानी कर रहा हूं कि पूरे साथ दिन के बाद आप एक खुशकबरी देखने वाले हैं शमसी के नाम में बहुत सारे लोग अपने घरों में खुशकबरी देखेंगे, बहुत सारे लोगों के जीवन में बड़े-बड़े काम होंगे, और आत्मा बाते करें परमिश्वर आपको चुए, और इसी समय जो लोग चाहते हैं Miracle Money हो, मेरे पास बहुत गवाई आती है Miracle Money की, लेकिन बहु अगर आपको यूरोप में जाना है, कहीं PR चाहिए, कुछ भी चाहिए, आप फोटो, इडेंटीफाइब, कुछ भी, अपने हाथ में पकड़ो आज, अपने बैंक अकाउंट को आत्मे पकड़ो, मैं आत्मा में देख रहा हूं, और ची समय, मैं उन लोगों के लिए खास प तो आपको करा किसी को रिश्वत में मूँ दिखाई नहीं देनी पड़ेगी, आपको परमेश्वर को मूँ दिखाई देनी है, और आज परमेश्वर आपको अपने बचन के उसारे भुष्यवानी को पूरा होते दिखाएगा, आपको गवाई आएंगी, आपके अकाउंट में मिराइकल मनी होंगी, इसमसी के नाम में, जिनके 22200 अकाउंट है, या ATM में कार्ड में आ रहा है, या बाद में पीछे लास्ट में थ्री आ रहे है, परमेश्वर का आत्मा कराए के, उनके मिराइकल मनी होने वाली ये शमसी के नाम में, और एक बड़ी गुड़ नीज को कांट कुपी अन्क के हाथ में, मेरे पिता परमश्त तो कोई नशा करता है। जो कोई प्राइलन्ड में हैं, जो पॉइतरातमा जी कोई भी कैसी घटी में आज पॉइतरातमा जी में पराथने करता ह। इंग्लैंड वालों के लिए अमेरिका के लिए अस्ट्रेलिया के लिए निजिलेंड के लिए इसी समय जो इटली से वाच कर रहे हैं पुईतरातम सिंगापर, मुलेशिया, थाइलेंड से, पाकिस्तान से, नेपाल से, बंगला देश से, शिरलंका से, और शिरलंका से, और शिरलंका से, और शिरलंका से, औ पूइत्रातमा चीन्हार हूं पती शराब नीच días Right Regol táo La a it Production ए येेश्ज के नाम में ईंजel जाओ इंजल जाओ इसकी डरिंग छडाओ येश्व के नाम में आह आठ से इसे चाप हम heav completely गाए काइश्वम्हcape के नाम में और इसी समय खाज कर प्राथन करता हूं प्रभू जिनके पास गौर्मेंट जोब का फारम भरा है इसी समय गौर्मेंट जो ब्यस करता हूं इस्वमसी के नाम में और मैं भश्यवाणी करता हूं टी आर एस MPN के नाम वालों के लिए गौर्मेंट जो मिलने जारी है ये शुमसी के नाम में आप बाच कर रहे हैं मुझे ये सी से मैं रसीव करें ये शुमसी के नाम में वो बंदन तूटने के जा रहे हैं और शी समय अबालबा शबालबा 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 और एटियम कार्ड को इसी समय पुवितरातमा जी मैं प्राथना करता हूँ इनके बैंक अकाउंट में मिराइकल मनी को ट्रांसफर कराता हूँ जैसे पत्रस ने और प्राथना किया और इसी समय येश्यो मसी ने कहा जा मसीडी के पेट में तुझे सोने का सिक्का मिलेगा और वो गया बोता है मूँ खोलने पर मिलेगा और आज इनके मूँ खोलकर आमीन बोलने पर पुवितरातमा इनके बैंक में मिराइकल अकाउंट हो जाए इसी समय जाओ एंजल जाओ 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 मैं साथ बार भेशता हूं तुम्हें मैं तीन बार भेशता हूं इसी समय अस्टेलिया में भेशता हूं इंग्लेंड में भेशता हूं पाकिस्तान में भेशता हूं जाओ इसी समय यूरोप में भेशता हूं इसी समय जर्मनी में भेशता हूं इसी समय मैं यूरोप में बैल इसी प्रकुम्हत नामें रोख जैसे इसमिर पुसाइब से जुम्हति ुम्हतुमन वाल में घुटाउट पर आपक क्षामिश्राह। दिन्दग्यों में और ऐह शमेसी के नाम में एक आज़् आज पर आजू मि नाश ञाया में और आज पना थी मिखशन है終 adult आज आज ऑपने अपने में पर पर समड आज एफ वन के ईखता में खुड़ ऑपने लेचंगे के नाम में बहुत रात्मा जिए प्राथने करता हूं इसी समय परमिश्वर जहां भी इनके हिस्से में कोई प्रॉब्लम है इसी समय और अनॉइंटिंग और को छोड़ता हूं इनके अपर अभी शेक से आज इनके ओपर से वो जुआ टूट जाए पत्रियां बार रसोलियां बार शुगर बार इसी समय मैं देख रहा हूं और आइंटि नामं वलों के बाद सीर पत्रियां रसोलियां जारी हैं बाट की शमक्षкой के नाम में और इसी समय आपके बच्चे आज़ाद हो आजसे गोर्मिट जो में हर चीजमे भ्लेसिंग आज़ार ए अज्बरहा embarrassना करता बंदो इशो मसी नासरी के नाम में, हरे गरीपी का शरा बंदो इशो मसी के नाम में, बंदन ठूट जाएए इशो मसी के नाम में, फ्री हो जाओ जर्च इशो मसी के नाम में, एक बड़ा भी शेक आपकी जीवन में काम करें, बड़ा भी शेक काम करें, जिनके तलाग हो रहे साथ दिन के बाद आपको गुड नियूज मिलने वाली है साथ दिन के बाद आपको गुड नियूज मिलने वाली है और कई लोगों को तीसरे महिने के अंदर आपको मकान की और गॉर्मेंट जोब की आशीश मिलने वाली है बहुत सारे लोग बिजनस खोलने वाले हैं शमसी के नाम है आमीन प्रवितरात्मा ची आज मैं परमिश्वर प्राथन करता हूँ आज काओ मेरे पिछे काओ अपने हाथों को उठाओ काओ परमिश्वर आज से मैं मूँ दिखाई दिया करूंगा आज से मैं मूँ दिखाया करूंगा तीन बार और मैं 120 बार दिन में हालेलुया बोलके नारे लगाऊंगा परमिश्वर अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो प्रवितरात्मा कहरा है कहता कि आज 120 स्वर्दूत आपके घर में उतरेंगे और 120 दिन के अंदर आपके काम बनाने वाले हैं ये शमसी के नाम में प्रवितरात्मा इस हिलिंग को देगा आज शरह करम को करेगा मैं फिर से कराओं विक्की विद्या निर्मल तेरे काम होने के लिए जा रहे हैं आप लोग आशिशित होने वाले हैं मैं फिर से कर रहा हूँ N, T, L, K और जो Z मैं कर रहा हूँ कि ऐसे Z से O से नाम आ रहे हैं M से मेगा परमिश्वर का आत्मा कर रहे हैं आपके सिस्टम सब चेंज होने वाला है आपके प्रस्तितियां बदलने वाली हैं आपकी सिच्वेशन चेंज होने वाली हैं इसमसी के नाम में अपने हाथों को उठाओ और परमिश्वर का आत्मा कर रहे हैं और शी समय मैं उन लोगों लिए खास कर बोल रहा हूं कि अपने हाथों में पानी पकड़ो और ये पानी आज आपको पीना नहीं है मैं जो प्रेयर कर रहा हूं आप दुबारा से अपना पानी लो और जो मैं प्रेयर कर रहा हूं अपने घर के हरे कोने के अंदर आज ऐसे करके डालना इशो के लहू की जैह हो इशो के लहू की जैह हो मैं फिर इसे करा हूँ मैं ऐसे करके और फिर डालना मैं पिता इशो मसी के नाम से येशो का लहू लगाता हूँ इस पानी पर और मेरे प्रभू आज जो लाई में ओनलाइन मुझे देख रहे मेरे प्रभू जिस थान पर ये सच में तेरा जल डाल दें क्योंकि आत्मा जल के उपर मंडलाता था और परमिश्वर मेरी प्रेर आज जल के उपर मंडला रही है और मेरे प्रभू इसमें अनोइंटिंग आ रही है जो उन्हें हाथ में जल पकड़ा है नेरे पिता जब ये जल इनके पेट में जाए जब जल इनके घरों में दिवारों पर इनके विश्टरों पर और इनकी गाड़ियों पर इनकी बिजनस पर पड़े इनके दुकान पर पड़े इनके बच्छों पर पड़े और इसी समय इनकी प्रस्तितियां बदल जाए शुमसी के नाम में You are healing in the name of Jesus मेरे प्रभू साथ दिन में result आए मैं तेरा दास हूँ भविशेवाणी करता हूँ तरे नाम से मैं घोचना करता हूँ कि साथ दिन में इनकी जिन्दगियों में result आए गादी शुमसी के नाम में आमीन आप खुछ नसीब लोग हैं ये पानी अपने घर में डालना और परमिश्वर काता हूँ है साथ दिन में मैं देख रहा हूँ बहुत सारे लोगों के जीवर में बड़ा काम होगा लेकिन मैं कुछ देख रहा हूँ मैं कुछ ऐसे में मुझे आत्मा ने बताया जैसे चिली में फिर कहीं भुकम पाने वाला है और बहुत तकड़ा कोई बाड़ भी आ सकती है भुकम भी आ सकता है और मुझे ऐसे दिखाया परमिश्वर के आत्मा ने जैसे जापान में समुद्री लहरे फिर आ सकती है मैं ये छे महिने के अंदर को बहुत बड़ी प्राबलम हो सकती है बहुत बड़ी छोटी नहीं बहुत बड़ी और मैं जब प्राथना करा था आख बंद करके मैं परमिश्वर से पूछ रहा था तो पुछ रात्मा ने मुझे का कि इंडोनेश्या को बार बार चितावनी दे कि सुधर जाओ बेदारी आने वाली है प्लीज आप इंडोनेश्या के लिए प्राथना करें सब देश आपके लिए आपके भाई बहन है आप सब के लिए दुआ करें चाहे कोई भी देश है लेकिन मैंने नए साल पे एक बात बोली थी कि चाहे कुछ भी हो विपतियां बाहर के देशों में सुनूगे लेकिन भारत के उपर परमेश्वर की देया बनी रहेगी बड़े भुकंप के जटकी आये लेकिन परमेश्वर ने सुरक्षित रखा ये हमारी प्राथना से परमेश्वर ने सुरक्षित रखा तो अभी तरह आत्मा आपको सुरक्षित रख रहा है आपके देशों को सुरक्षित रख रहा है आपके शहर को आपके गाउं को सुरक्षित रख रहा है लेकिन मैंने फिर मैंने आख बंद किया तो मुझे रूस के लिए ऐसे दिखाया है जो आला मुखी पढ़ते वे दिखा और ऐसे मैं चाइना के उपर मैं बार बार बोल रहा हूँ कि कोई आग निकल रही है आग निकल रही है मैं समूदर पर कुछ शैतान को पैर रखते देख रहा हूँ और बड़ी प्रॉब्लम्स हो रही है लेकिन परमिश्वर का आत्मा कह रहा है परमिश्वर का आत्मा कर रहा है कि आप अपने भारत देश के लिए दुआ करो प्रभु का आत्मा ब्लेस करने के लिए जा रहा है मैं फिर कह रहा हूं कि मैं देख रहा हूं जैसे चीनी नेपाली लोग हैं और कुछ मैं इंडियन्स देख रहा हूं कुछ मैं बाहर फॉरन के लोग देख रहा हूँ, काले लोग देख रहा हूँ, कुछ मैं गोरे लोग देख रहा हूँ मैं ऐसे ज़्यादा तर यूरोप के अंदर देख रहा हूँ कुछ लोग सड़क पर निकल रहे हैं और मैं आख बंद करता हूँ वो सड़क पर निकलते हैं और हला बचा रहे हैं शायद उनको देश से निकाला जा रहा है ऐसा मैंने एक ड्रीम्स में देखा और फिर मैंने प्रभू से पूछा प्रभू ने मुझे का करें इन लोगों को बोलो स्पेशल प्रेयर करें अपने ल लैंड से आपको कोई भी आपको दुबई से दोवा कतर से आपको कोई देश छोड़ना नी पड़ेगा अस्टेलिया न्यूजिलेंड आप लोग जो मेरी प्रेयर सुन रहे हो क्योंकि मेरा ड्रीम्स कभी और मेरी प्रफेसी जो प्रभू ने मुझे दिखाई जो मुझे द है रहे है माँ पर मेरे पिता परमिश्वर दया कर उनके उपर और सच में पवितरात्मा ची इंडियन्स क्या पाकिस्तानी क्या परमिश्वर नाइजिरिन क्या साउथ फ्रीकन क्या परमिश्वर नेपाली क्या परमिश्वर प्रमिश्वर कहीं से भी लोग गए हैं परमिश ब्लेस करता हूं श्रमसी के और जिनके बस प्यार में डरे डरे घूम रहे हैं कि शायद हमारे पैसे खराब नौ में वापिस नाना पड़े मैं इसी समय मैं इसी समय उस दुस्ट की आखों को बंद कर देता हूं जैसे अलीशा ने आखे अंधी कर दी शत्रमू की याद रखना आखों को बंद करता हूं आपको देखनी पाएंगे आप फॉरान अच्छे से रहेंगे और जो भी करेंगे काम भी करेंगे आपके बच्चे आपके परिवार आपके घराना दुस्ट को दिखाई नहीं देगा जो आपको निकालना चाता है प्रभी तरात्मा काम कर रहा है और प्रभी शमसी नासरी के नाम से मैं इसी समय दुस्ट को बाद देता हूं और इसी समय आप जो फॉरान में इनके बच्चे आज शिशितों आज से डबल कमाई करें शमसी के नाम में ब्लेसिंगा इनके घर में और आज जो मुझे इंडिया से भी देख रहे हैं कहीं से भी देख रहे हैं महराश्य से भी देख रहे हैं पंजाब हर्याने से दिल्ली से यूपी से और वियार से कहीं से देख रहे हैं केरला नेपाल से उडिसा से पाकिस्तान से कहीं से देख र वाले होंगे और सच में आपकी एडियों के उपर से आज से शराफ हटा है प्रभु ने मुझे का इस प्राथना के बाद आप जहां भी आप पैर रखेंगे आप आशिशित होंगे ये शुमसी के नाम में आपके पैर शुद की हैं आज ये शुमसी ने मैं इसलिए का था पान तूट चुके हैं शुमसी के नाम में आप गुड न्यूज को देंगे मुझे साथ दिन तीन महिने 120 दिन आप नोट कर लेना कुछ लोगों को ऐसे परमिश्व और गवाईयां देगा पवित्र आत्मा आपको छुए और ब्लेस करे हम देखते हैं अभी इसी समय अपने हाथ उनको शमा किया वैसे आप भी मारे प्रादों को शमा करें बोर प्रिक्षा में नाले प्रंतु बुराई से बचा क्योंकि राज्य, प्राक्रम, और महिम, सदा तेरे ही हैं परमिश्व और परमिश्व और मैं सच में सच में चाहिए आज मुझे पहली बार देख रहा है तोड़ेगा मैं इश्वास करता हूं पोई ट्रात्मा जी और ये लोग आज इसी समय अपने इसलारों को भी जब शेयर करते हैं इनकी जिंदगीयों में सक्सेस्फुल इसी समय प्रेस हो जाए इन शुमसी के लाए अब हमारे पिता प्रभी शुमसी का प्रेम उसका नुग्र लेकर बैठना मैं उनको खुशकबरी दूँगा सिरफ तीन दिन में हालेलुया ये बहुत बड़ी बात है जो लोग गोर्मेंट जो चाते हैं कुछ आपको खुशकबरी मिलेगी मैं संडे को सुबह आपके लिए प्रात्ना करूंगा और आप देखो कि मैंने प्रात्ना किय एक बहन के लिए नाम लेकर और ऐसे कर रहा था मैं जब आप गवाईया सुनते हैं तो आप विश्वास करें एक स्वर्ग दूथ यहां से जब मैंने प्रात्ना किया यहां से एक एंजल आपका पीछा कर रहा है मुझे पता है कि आप मुझे नहीं देख पा रहे हैं मैं इटली जाने वाली है आपका रंग बहुत गोरा है और आपके पिछे पिंक दिवार आपके घर में और परमिश्वर कात्म कर आपके नवी नवी शादी होई है आपको इटली में यूरोप में कहीं पियार मिलने वाली है आपको ब्लेसिंग मिलने वाली अभी वीजा मिलने गुड़ी ऐसे कुछ नाम है आपके फरमिश्वर कात्मा जल्दी कारवाई कर रहा है और शीषभे स्वर्दू जा रहे हैं लेकि जब आप गवाईया सुनते हैं तो छुटकारे होते हैं और वही सेम प्रोब्लम जो गवाईय में आपको आपको लगता है कि आपको प्रोब्ल दिखाएंगे अभी आफ्टर लिस्निंग तो लाइप्रेयर प्रफेसी फ्री फ्रम करोना वायरस लेट से संट तो दे प्रफेसी मेरा नाम सोनिया है मैं एक हेल्प वर्करों स्टाफनस हम दोनों हस्पनवाइच तीन जून को कॉरोना पॉसिटिव हुए थे और जिसके कारण हमें 14 दिन का कॉरंटाइन होम कॉरंटाइन बोला गया था हम पहले जब रिपोर्ट आई तो हम लोग बहुत दर गए थे क्योंकि हमारे दो छोटे बच्चे हैं हमने पास्टर बजिंदर सिंग इनकी मिनिस्ट्री हमने देखी उस टेम आपने प्रोफेसी की कि जो भी इस व प्रोफेसी को ग्रेंड किया रिसीव किया आपने बोला एस नाम वाले और बहुत सारी नाम आपने बोले जिसमें हम तीनों का नाम ऐस से आता है मैं देख रहा हूँ SM और N और K नाम वालों के लिए पवितरात्मक खुशकबरी देने के लिए जारा आपकी स्माइल वापी सारी है और हमने जब उसे रिसीव किया कि आपके घर में तीन तीन गुड निउस आने वाली है प्रपास्टर बजिंदा सिंग को और उनकी मिनिस्ट्री को धन्यवाद देते हैं मैं फिर से कह रहा हूँ कि जो इन गवाईयों को सुन रहे हैं उनकी जिंदगियों में काम हो रहे हैं कोई पूजा टोनी सोनी और राहूल आरून मैं ऐसे लोगों को देखता हूँ कि जो बहुत अंदिराश हैं और फ्लोप हो रहे हैं बार बार लेकिन परमिश्वर का आत्मा कहता है आपको आपने किसी पेड़ पर तागा बंदा है मैं फिर से कहा रहा हूँ आपको क्या मुझे नहीं जानते है लेकिन प्रभू आपको जानता है आपने किसी मैंने जो नाम लिया भी के टोनी सोनी ऐसे मैं कुछ ने देख रहा हूँ अरून पूचा आपने किसी आपके परिवार में से किसी ने बंदा था आज ये मूँ से करके Purmishwar मैं शराप को टोड़ती हूं मिडिकर किसी आपने किसी कोई चीज को बंदा था आपने अंगी कार करना है पर च्टाप करना है परमिश्वर आपको फुटकारा देने के लिए जा रहा है और देखो जिन लोगों को शुगर है मैं कर रहा हूं कि अभी जुनों ने गवाई सुना उनके घर में कोई भी कुरोईना वाइरस कोई भी खांसी जुखाम भुखार नहीं रहेगा परमिशर आपको अजाद करेगा और इससे में जो लो प्राकर जी ने कहाँ था जूगर प्रेसर जो जा रहा है रिशीब करो मैं किया रहा हूं कि आपको डायबटीज, शुगर, ठाइरड ऐसा कोई प्रणा में शुस हो रहा है यह कोई काला पी लिया में मैं शूस हो रहा है आतमा कहातों महिलीं को देख रहे हूं मैं आप इस् पापा जी, पाफेट बिजेंदर सिंग पापा जी को भी धाने बार देती हूँ, सारा मिनिस्ट्री को धाने बार देती हूँ को यह बहन बैस्ट बेंगोल से थी और उसे पहले आपने यूपी से देखा, मतलब परमिश्वर काम कर रहा है हैं इंपर बैठ कर, कि आपको कोई भी प्रॉब्लम से आप हिलिन को देखने वाले हैं, अपने हाथों को फिर से उठाओ एक बार और बड़े आश्चरय करम को पर मेरे पिता परमिश्वर को खल देखा हैं यूपीरसऑ आप c catch विय्यूंट काना परमिश्वर को थे आप ब्लेसंग को खौलते शुमसी कम मतलचring को तरिस्वर की नाम की बार 1 आऑच मोलों को बेटा यह जा रहा है है लिए इस बार मेरे करे और S N K P वनाम वालों के लिए जोग के लिए परमिश्व काम खोल रहा है तो आपको ब्लेसिंग मिलेगी बड़ी जल्दी हाँ सुनें के गवाई और परमिश्व आपको आशिर आशिर वात दे सुनें ध्यान से Bless with Miracle Money after listening to Professor in Live Prayer. Let's listen to Prophet Ji's Professy. कर चुका है और मैंने सेकेंड देखा मेरे अकाउंट में 14,000 रुपए की Miracle Money है। मैं खुदा का धन्यवाद करती हूँ और पापा जी का भी धन्यवाद करती हूँ. सब को जय मसी की। आपने अभी इसी गवाई को सुना, परमिश्वर ने चमतकार की अजबहन के साथ Miracle Money हुआ। आप मैं फिर से कह रहा हूँ, साथ दिन में आप Miracle Money को देखेंगे। जो लोग इस मिस्ट्री में बीज बोते हैं, दश्वांस देते हैं, बीज बोते हैं, परमिश्वर चाहता परमिश्वर है, आईए अपने हाथों को उठाओ, और पवितरात्मा जी मैं पराथना करता हूँ, मेरे प्रभु जिन लोगों ने इस मिनिस्ट्री में बीज बोया है परमिश्वर, भेट, दान, दश्वांस दी हैं परमिश्वर, जो लोगों ने सच में मेरे पिता परमिश्र में पराथना करता हूँ, इनके उपर से हरे करजा कादम होने पाए शमसी के नाम में, आज से ये 30 गुनानी, 60 गुनानी, 100 गुना मिराइकल मनी को देखने पाए शमसी के नाम में, आज से डबल होने पाए, डबल होने पाए, डबल होने पाए, डबल होने पाए, में सोग ना बढ़ जाए पिता ये शू के नाम से मैं अंजल को भीता हूँ जाओ इनको बढ़ाओ इशु मसी के नाम में और गवाई के साथ है इशु के नाम में अमें जो लोग इश्राइल से प्यार करते और spirit के लिए परमिश्र उनको प्रमेश्राइल को ब क्यारेएं। प्रमिश्वर आपसे प्यार करता है, मैं फिर से क्या रहा हूं, कि आप ब्लेस हैं, आप ब्लेस हैं, आप ब्लेस हैं, आपको सिरफ दो काम करने हैं, हालेलुया के नारे लगाने हैं, तो 120 बार दिन में, और आपको क्या करना है, जितनी बार आप लगा सकते हैं, अदम है आप और आपको मूह दिखाना है आप मूह दिखाते हैं परमिश्वर को जब आप मिनिस्ट्री में बीज बोते हैं मूह दिखाई दे रहे हैं याद रखना परमिश्वर आपके बंधन क्यों नहीं तोड़ेगा याद रखना परमिश्वर आपके बंधन तोड़ेगा परमिश्वर को पवितरात्मा आपके काम बनाने वाला है परमिश्वर आपसे बहुत त्यार करता है और वो आज रात आपको ड्रीम्स में वाज करने वाला है तो आम मिलेंगे संडे को गोड ब्लेस यू सबको जय मसी की आई एम गवाई सुनेंगे आफ्टर लिसनिंग तो प्रफेसे इन लाइफ प्रेयर फ्री फ्रम दिप्रेशन नौ लेट्स लिसन तो देखने वाले कुले मैं प्राथना कर रहा हूं अपने वाले के जिसको जहां प्रॉलम होरी है वहां लगाए राचाए मैने सर पिलागा उसके बाद मेरी पूरा उल्टीया चालू होने लगी मैं प्रभु को बहुत बहुत धनिवाथ देता हूं कि मुझे उन्होंने डेप्रेशन से पर गाय के बहुत भुत बहुत प्रभु को मैं धना द्याना चाता हूं प्र प्रोफिट प्रफिर जी ने कहा था आर नमलो हीलिंग देख रहे हैं और किसी के पीठ में दर्द है और गाठ जाए श्मसी के नागे मैंने रिशीव किया था गार थी ओपकर में आता था एक साइट बहुत ज़्यादा दर करता था ओठीक हो गया मेरा प्रवमिसों को धन्यवाद देती पापा इस भेंग का नाम मिनाक्षी है और ये अपनी गवाही दे रहे हैं इनको 10 साल से यूटरिस में बच्चा दानी में 10 mm की रसौली थी और डॉक्टर्स ने इनको अपरेशन तक बता दिया था और ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थे जब ये चर्च में आया य अनाइन टिंग ओल और वालटर लेकर गए इनोंने यूज किया और आप रफैसी करें थे कि जिनके यूटरस में रसौलीया है या पर्थ्रिया है आप विश्वास करें कि परमिश्या आपके ईवर्ल में काम करने के लिए जा रहे हैं इन्हों ने विश्वास अनाइन इन य मेरे बच्चे दानी में रसॉलिया थी और डॉक्तर ने मुझे ऑप्रेशन के लिए बोला था तोनों ओवरी से मेरी बड़ी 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 शिस्ती मैं सबसे पहले डेरा बाबा नानक में आई थी और वहाँ पे मैंने प्रोफैसी रसीब की फिर मुझे पता लगा कि चंडी गड में क्रच लगता है और मैं तीन बार आई इन्होंने प्रोफैसी की कि जिनकी रसॉलिया है वो दुआ बरके उन्ने वाली है और मैंने पूरे तीन चौथी बार जब मैंने वो करवाई एपनी रिपोर्ट और वो बिल्कुल नॉर्मल कुछ भी नी है हाले लुलिया यूट्रिस मेरा सोलिया बताई थी और अब ये नॉर्मल रिपोर्ट है नहीं रिपोर्ट है किसमें अब कोई भी रसोली नहीं है लेकिन अनॉइंटिंग वाडर और ओयल जब इसने लिया उसके बाद ये बिल्कुल टोटनल फ्री हो गई जब भी माती थी हमेशा दोनों बोटल लेके जाती थी और हमेशा नेक्स टाइम भो खताब होती थी मैं हमेशा जब भी आती हूँ बोटले लेके जाती हूँ और पीती हूँ और उसमें बहुत बहुत अभी शेक है बिल्कुल आप सब लोग को यूज करें और लोगों को भी बताओं बिल्कुल सब चंगी हो जाएगा कि जो लेडिस प्रेगनेट नहीं होती है पर मेशिरू ने ब्लेस करेगा और इन्होंने विश्वास के साथ अनॉइंटी को यूज किया और आज ये बहन टू मच्श प्रेगनेंट है क्या है है कि प्रेइवक प्रात्ना आपके जीवन में बड़े बड़े काम करने वाली है Uh श मसी के नाम में 6 साल से तुम्हारा प्रेगनेट नहीं हो भर है डिसी और अंगर जी बह rays खिलाई तूम्हीं से राम कर ते शी रहा ऐज़ान ऐगा पर मेरी शिष्ट की रड़की मेरे को यहां के बारे मताया और मैंने विश्वास किया मैं फस्टीन महीने पहले यहां चरज में आया और मैं यहां से एंटिगोई वाइल और अटर लेके गया और पूरे विश्वास के साथ लूज गिया फिर में खायू देखता रहा और तो आप उपेंज मेसी दो मेंने से प्रेंगे रहें आगा गवाई के साथ ने अफार चाहँ है अगार जाँ कुछ पोटनिया यह बेन ने उम्मीद खो देती कि शाहिए दूसरा बच्चा होगा कर नहीं जगह-जगह इसको पता है, मैं इसलिए पूछता हूँ कहीं बार, कि इसका दर्द आपको सची गवाई दे रहे हैं, इसके आंसू यह गवाई दे रहे हैं, कुछ लोग सोचते हैं, शायद अपने ही लोग खड़े कर दी हैं, रिगास होएं नो, मेरे को जानते हूँ कहीं आप मिले हूँ क जानते हैं, ना कोई फोन नंबर हैं, लेकिन इसको पता है, दर्द क्या होता है, लेकिन सच में परमिश्वर, ऐसे लोगों के ओपर जो इनको प्रोब्लम्स हैं, आप राच को रो रो कर उनके दुआ करो, मैं कहा रहा हूँ, आपकी भी सुनने वाला है परमिश्वर, रिच जवास के साथ, ये कौन है, येश्व, दुझा फुलिजे का, जेके बरिवाचा बंद दूब्लम्स है, प्रोफिट ये बता रहे हैं, ये बहन पिछले तीन साल से कंसीव नहीं कर पा रहे थे, ये यहाँ चर्च में आप रोफेस्वी कह रहे थे, जो लेडी ज़ प्रेंग है, प्रोफिट जी प्रोफेस्वी कर रहे थे, जिनके पास बच्चा नहीं है, उनको मिलने के लिए जा रहा है, और मेरे भाई भी मेरे साथ में आये थे, तो प्रोफिट ने कहा था, कि मतलब कोई परवीन नाम खा लड़का आया है, जो बेबी मांग रहा है, और उसने यल कलर की साथ पैन रखी है, तो हमने उसी टेम प्रात्ना प्रोफिटिग वर्ड को रिसीव किया, और उसी महीने मेरी भावी ने बेबी कंसीव किया, तीन साल हो गें, तीन साल, बच्चा नहीं था, लेकिन ये भाईशे मानी को जैसे सुना, मेरी बात सुनो, बेशक आप मेरे तुसी चांदे हो के परमेश्वर्ट वाननों बहुत सारी बरकता देवे, ते अज तुसी अपना बीज परमेश्वर्ण नों परसन करन वास्ते, ओदे कमा वी चलाओ, मेरे कहनदा मकसदा के जिवें साथा चर्च जलंदर ताजबुर्च वीच बन रहे है, चंडिगड वी सकते हो, परमेश्वर्ण नों बहुत ब्लेस करेगा, ते ऐसा अड़ा अकाउंट नंबर रहे है, ते तुसी देख रहे हो, ते परमेश्वर्ण आत्मा कहनदा के जड़े बीज बोनगे, और जरूर फलनगे, ते मेरा विश्वास हा के जड़े इस मिनिस्ट्री नों प्रभ आचिस देख रेने, पवितरात्मा में प्राथना कर देंगा, आज अन्यादे बिजनस बढ़त जेन ये शुदिनाविज में प्राथना करदा पाएजि वो विश्वाटवा जो अगर आप भी अपनी आशीशों को पाना चाहते हैं तो आप ही जरूरा है दिचर्च ऑफ ग्लोरी और विज्डम प्रोफिट बजंदर सिंग मिनिस्ट्री में अधिक चांदकारी के लिए आप हमारे प्रियर लाइन नंबर भी संपर्ख कर सकते हैं 01725100777 अपनी आशीशों को पाने के लिए और प्रोफिट बजंदर सिंग मिनिस्ट्री की वीडियोस को पहले देखने के लिए रेट बटन दबाकर सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा लाइक शेर और कमेंट करें कर आप भी अपनी आशीशों को पाना चाहते हैं तो आप भी जरूर आएं दिचर्च ओफ ग्लोरी और विजडम प्रोफिट बजंदर सिंग मिनिस्ट्री में अधिक चानकारी के लिए आप हमारी प्रियर लाइन नंबर पर भी संपर्ख कर सकते हैं अपनी आशीशों को पाने के लिए और प्रोफिट बजंदर सिंग मिनिस्ट्री की वीडियोस को पहले देखने के लिए रेट बटन दबाकर सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेर और कमेंट करें